हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम Alcohols and Ethers के जो JEE में प्रीवियस फोर्टी इयर्स क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको करने की कोशिश करेंगे। और गाइस, अगर इनके हिसाब से कुछ मेरे से कुछ क्वेश्चन मिस हो जाता है तो आप मुझे मेल कर दें या कमेंट में डाल दें, मैं उसको अलग से वीडियो में बना दूंगा। इन प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस की Playlist बनी हुई है, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। राइट, सो स्टार्ट करते हैं guys. The acidic hydrolysis of ether shown below is fastest when. Now guys, इसमें कहा गया है कि जो ये सपोज कंपाउंड है, राइट, इसका एसिडिक हाइड्रोलिसिस किया गया है और ये प्रोडक्ट बन रहा है कुछ। ओके गाइस, नाउ अब इसमें अगर मैं इस कंपाउंड में लेफ्ट हैंड साइड में कुछ चेंजेस कर दूं तो किस केस में सबसे फास्टेस्ट रिएक्शन हो जाएगी, राइट। नाउ ये जो पहली रिएक्शन है इसको ये हुई कैसे होगी? देखिए, सपोज ये फिनाइल है, पीएच रिंग से मैं रिप्रेजेंट कर देता हूँ, और इसकी जब एसिड से रिएक्शन हुई है, acidic hydrolysis for example H ion और एच टू ओ है। नाउ अब ये रिएक्शन प्रोसीड कैसे हुई? ऑक्सीजन पर जो लोन पेयर है वो बेसिक कैरेक्टर दिखाते हैं और जैसे ही कोई एसिडिक कंपोनेंट दिखेगा उस पर ये अटैक करके ये इस तरह से बन जाएगा। नाउ बिकॉज ये जो कंपाउंड है अल्कोहल, ये अच्छा लिविंग ग्रुप है, एक स्टेबल कंपाउंड है, तो ये, ये जो एक लोन पेयर है इसको लेके अलग हो जाएगा और यहाँ पे एक कार्बोकैटायन बन जाएगा और प्लस आर ओ एच। सो इनमें से जोन सी रिएक्शन इसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन प्रोड्यूस करेगी वो मेरी सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट रिएक्शन होगी, बिकॉज ये इस रिएक्शन का आरडीएस है, rate determining step, right. So one by one start करते हैं। सो इन्हें देखिए guys, A B C D option में जो बोला है मैंने उस तरह से अपडेट कर दिया है, राइट। इसमें कहा गया है कि one phenyl group is replaced by a methyl group. तो मैंने जो एक फिनाइल ग्रुप है इसको मिथाइल से रिप्लेस कर दिया। इसमें एक मिथाइल को, एक फिनाइल ग्रुप को पैरामिथोक्सी फिनाइल ग्रुप से रिप्लेस कर दिया। सिमिलरली इसमें दो से और इसमें कोई भी चेंज नहीं है, यानी ये जो है ये ये वाला है। अब इन केस में सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट कौन होगा? देखिए गाइस, जो फास्टेस्ट रिएक्शन होती है, सपोज ये एक काइनेटिक्स है इस रिएक्शन का और ये रिएक्टेंट है और ये प्रोडक्ट है और यहाँ पे कार्बोकैटायन फॉर्म हो रहा है। नाउ अगर जितना ज़्यादा मेरी ये जो कार्बोकैटायन होगा स्टेबल होगा, उतनी जो ये एनर्जी है नीचे आती रहेगी, राइट। सो जितनी नीचे आएगी स्टेबिलिटी क्योंकि ज़्यादा होगी तो एनर्जी कम होगी, इसकी वजह से वो रिएक्शन है, वो जो प्रोडक्ट है वो कम एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी पे ही जल्दी क्रॉस कर जाएगी। आई होप गाइस समझ में आ रहा होगा आपको। सो, जितना ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन उतनी ज़्यादा फास्ट रिएक्शन। अगर मैं इसमें देखूं, इससे इन्होंने एक सी एच थ्री से रिप्लेस कर दिया, इसमें ओ सी एच थ्री से, उसमें डबल ओ, दो ओ सी एच थ्री से। नाउ अगर मैं इस केस को देखता हूँ guys, O C H three जो ऑक्सीजन है इसके लोन पेयर की वजह से इसमें प्लस एम इफेक्ट आ रहा है, राइट, ये, और ड्यू टू दिस ऑक्सीजन, क्योंकि एक अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, इसकी वजह से इसमें माइनस आई इफेक्ट आ रहा है। Now we know in this case जो प्लस एम है वो हमेशा माइनस आई इफेक्ट से कुछ ज़्यादा होता है, कुछ क्या बहुत ज़्यादा होता है। सिर्फ और सिर्फ हैलाइड का एक केस होता है, अगर यहाँ पे सी एल होता जिस केस में जो इंडक्टिव इफेक्ट है वो एम से ज़्यादा होता है, नहीं तो हमेशा जो एम है वो इंडक्टिव इफेक्ट से ज़्यादा ही होता है, आप ये याद रखें। सो, इसका मतलब जो ये रिंग है बेसिकली एक्टिवेट हो रही है। सो, यहाँ पे जो पॉजिटिव चार्ज होगा वो ज़्यादा थोड़ा स्टेबलाइज हो रहा होगा, राइट, क्योंकि इस पर पुश मिल रहा है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का। लेकिन जब मैं इस केस में देखता हूँ ये इसका डबल हो गया, यानी दो ऑक्सीजन लोन पेयर से तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन पुश हो रहे हैं। सो ये जो पॉजिटिव चार्ज है इसकी जो स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती जा रही है, राइट। सो इसका मतलब अगर मैं इन सबसे कंपेयर करूं तो ये जो मेरा सी है वो सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन दे रहा है, इसका मतलब ये स-, अ, सबसे ज़्यादा फास्ट रिएक्शन दे रहा होगा, राइट। सो मेरा जो आंसर है वो हो गया सी। ना वैसे भी अगर मैं मिथाइल और इसमें कंपेयर करूंगा गाइज, इसमें सिर्फ प्लस आई इफेक्ट है, राइट, इसमें प्लस एम इफेक्ट है, तो ये ज़्यादा इफेक्ट डाल रहा होगा इस प्लस चार्ज पे, राइट। आई होप समझ पा रहे होंगे। अगर मैं ए और बी को भी कंपेयर करूं तब भी बी ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन दे रहा है, right. So answer is C. An unknown alcohol is treated with the Lucas reagent to determine whether the alcohol is primary, secondary or tertiary. Which alcohol reacts fastest and by what mechanism? Now guys, Lucas जो reagent है बेसिकली है क्या? सिर्फ और सिर्फ HCl plus ZnCl2. ZnCl2 यहाँ पे एनहाइड्रस होता है, ये ल्यूकस टेस्ट है। सो ZnCl2 basically यहाँ पे कैटलिस्ट की तरह बिहेव कर रहा है, राइट। आ, ये स्पीड अप करता है रिएक्शन को, सिर्फ और सिर्फ स्पीड बढ़ा रहा है। देखिए होता क्या है, अगर मैं सिर्फ HCl डालता हूँ, राइट, तीन टेस्ट ट्यूब्स हैं जिसमें प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी है। अब मैं जब भी, मुझे नहीं पता इनमें प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी है, फिलहाल एक परसेंट ये मानिए, जब भी मैं इनमें जो एल्कोहल है बेसिकली, सो अगर मैं इन तीनों में HCl डालता हूँ, सो जो रिएक्शन होगी वो वाइट टर्बिडिटी आएगी, थोड़ा धुंधलापन सा आएगा रिएक्शन में। सो मैं देखूंगा कि हाँ रिएक्शन कंप्लीट हो गई इस वाइट टर्बिडिटी की वजह से। मैं देख पाता हूं कि जो टर्शरी जो मेरा कंपाउंड है या जिसमें एक टेस्ट ट्यूब में जो रिएक्शन है, फॉर एग्जांपल मैं कंपैरेटिवली बता रहा हूँ गाइस, एग्जैक्ट टाइमिंग नहीं है, फॉर एग्जांपल इसमें पाँच मिनट में रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। यहीं पे जो सेकेंडरी मेरा कंपाउंड है वो सपोज 30 मिनट्स में मेरा रिएक्शन देता है और जो प्राइमरी है वो लगभग मेरा फॉर एग्जांपल वन डे में रिएक्शन देता है, इतना अंतर हो जाता है। सो ये होता क्यों है? ये बेसिकली गाइज अगर आप देखेंगे कि सपोज आर ओ एच है जो मेरा, इस पे आप एच सी एल से रिएक्शन कराते हैं जिसमें एक्टिव स्पीसी एच पॉजिटिव है, तो जो लोन पेयर है वो अटैक करके, राइट, तो मैं इसे सी एच थ्री मान लेता हूँ अभी। सो ये लोन पेयर पे अटैक करके ओ एच टू ये निकल जाएगा और यहाँ पे कार्बोकैटायन बन जाता है। वी नो जो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी है टर्शरी की ज़्यादा होती है सेकेंडरी से, और सेकेंडरी की बहुत ज़्यादा होती है प्राइमरी से, ये ऑर्डर रहता है। सो, क्योंकि स्टेबल कार्बोकैटायन बन रहा है, इसकी वजह से जो ये रिएक्शन है टर्शरी की, अभी जो पहले क्वेश्चन में देखा हमने, वो बहुत जल्दी हो जाती है, राइट। सिमिलरली सेकेंडरी डिग्री जो सेकेंडरी है उसमें थोड़ा लेट और इसमें बहुत टाइम लग जाता है। Z N C L two डालने से इफेक्ट ये होता है कि जो ये रिएक्शन पाँच, तीस और एक मिनट लग रही थी, ये थोड़ा और फास्ट हो जाती है, राइट। तो अगर मैं सिर्फ एच सी एल ना डालूं, मैं Z N C L two ही डाल दूं उसमें ऐड करके, तो ये क्या होगा, सपोज ये दो, एक मिनट में, ये दस मिनट में और ये आधे घंटे में ऐसे रिएक्शन कंप्लीट होने लग जाती है, राइट। सो विजिबल हो जाता है मेरा चेंज कि वाइट टर्बिडिटी इसमें एक मिनट में आ गई, इसमें थोड़ा लेट आई, इसमें थोड़ा सा और लेट आ गई, तो वाइट टर्बिडिटी आने लग जाती है। सो कुल मिला के मेरा आंसर क्या हुआ, ये जो और ये जो रिएक्शन हुई, वी, वी नो कि ये एस एन वन रिएक्शन हो गई, राइट, क्योंकि इसमें पहले कार्बोकैटायन फॉर्म हो रहा है, तो कार्बोकैटायन फॉर्मेशन क्या हो गया, एस एन वन। सो इसका आंसर क्या हो गया मेरा, आंसर इज बी, कि टर्शियरी अल्कोहल है जो कि एस एन वन होगा, फास्टेस्ट रिएक्शन टर्शियरी अल्कोहल देगा एस एन वन रिएक्शन यूज करते हुए। Okay, so the number of hydroxyl groups in Q is, ये रिएक्शन दी हुई है मुझे, क्यू में कितने ओ एच होंगे हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स, वो काउंट करके बताना है सिर्फ। अब देखिए गाइस, एच पॉजिटिव है और हीट कर रहे हैं, राइट। सो ये मैं इसे देखते मैं कह सकता हूं कि एस एन मैकेनिज्म है, हीट हो रहा है, राइट। नाउ जो लोन पेयर है, अब देखिए इसमें जो रिएक्शन है ये लोन पेयर भी कर सकते हैं और ये डबल बॉन्ड भी कर सकता है, लेकिन अब इनमें से रिएक्शन सबसे पहले कौन करेगा। अब देखिए गाइस, इसमें आ जाता है इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल की बात। हमेशा जब भी आपकी कोई नंबर ऑफ स्पीसीज होती हैं, पाई डोनर्स होते हैं, बेसिकली क्या है, पाई डोनर्स है। सो पाई डोनर्स में जो पोटेंशियल है उसके हिसाब से अटैक करते हैं। सो ये देखा गया है कि जो नेगेटिव चार्ज है, जैसे हम कह देते हैं नेगेटिव, उसका पोटेंशियल सबसे ज़्यादा होता है। उसके बाद हम लोन पेयर को कंसीडर करते हैं, उसके बाद हम पाई बॉन्ड को कंसीडर करते हैं, राइट। उसके बाद हम डेल पॉजिटिव चार्ज और लास्ट में पॉजिटिव चार्ज को। नाउ ये पाई डोनर्स नहीं है, पाई को एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको मैं बता रहा हूँ आगे क्वेश्चन के हिसाब से ये क्या यूज कर सकते हैं आप, राइट। सो मैंने देख लिया इसके अकॉर्डिंग कि जो मेरा ये लोन पेयर है ये अटैक करेगा इस पे एच पे, राइट, और यहाँ पे ओ एच टू बना देगा, राइट, और विद पॉजिटिव चार्ज। नाउ अब क्या होगा, ये एच टू ओ निकलेगा, गुड लिविंग ग्रुप है तो ये निकल जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा, leaving behind this positive charge here. Now ये क्योंकि सेकेंडरी कार्बोकेटायन है यहाँ पे, अब यहाँ पे एक मैं मिथाइल शिफ्ट ले सकता हूँ कार्बोकेटायन स्टेबलाइज करने के लिए, राइट, और मिथाइल शिफ्ट सपोज ये वाला कर दिया और ये वाला इलेक्ट्रॉन को लेके इधर आ गया। सो इससे क्या होगा, सी एच थ्री यहाँ आ जाएगा और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा। इससे मेरा जो कार्बोकेटायन है वो जो सेकेंडरी था यहाँ टर्शियरी कार्बोकेटायन हो गया जो कि ज़्यादा स्टेबल है, राइट गाइज। सो अब इसके अकॉर्डिंग अब इन्होंने क्या कहा है कि अभी मुझे इसे सबसे पहले स्टेबलाइज करना है। अब क्या होगा, देखिए एच आयन है, राइट, तो हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज हट जाएगा, leaving behind this double bond here, right. Now ये हो गया आपका पी। अब इसमें एक्वस डाइल्यूट KMnO4 से रिएक्शन कराई है डेट टू इन एक्सिस। अब देखिए एक्वस डबल बॉन्ड के साथ फॉर एग्जांपल ये है, अब इसकी जब भी मैं एक्वस KMnO4 से या जो भी मैं MnO4 है डाइल्यूट है अगर या कोल्ड है, राइट, जैसे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड दिया गया यहाँ पे, इससे जब रिएक्शन होगा तो डाइओल्स बन जाते हैं, राइट। तो ये क्या होगा, यहाँ पर OH एंड OH, सो ये क्या होगा, डबल बॉन्ड ब्रेक होगा, दो OH जुड़ जाएंगे। तो सिमिलरली अब इस केस में क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, दो OH जुड़ जाएंगे, राइट, ऐसे। सिमिलरली ये बॉन्ड ब्रेक होगा और यहाँ दो OH जुड़ जाएंगे, ऐसे, राइट। सो ये आपका जो कंपाउंड है ये Q हो गया। अब इसमें मुझे OH काउंट करने हैं, OH काउंट कर लीजिए, कैसे करेंगे देखिए, one two three and four. So आपको जो फाइनल आंसर क्या हो गया, four, right. I hope guys आपको ये समझ में आया होगा, राइट। सो इस क्वेश्चन को देखें, the major product of the following reaction is. अब इसमें बताना है ना गाइज, एक बात अगर आपको इस क्वेश्चन को देखेंगे, इसमें सबसे पहले आपको नोट करनी क्या चाहिए, जब भी आप लोन पेयर के बराबर में डबल बॉन्ड देखते हैं तो आप हमेशा ये सोचिए कुछ डिफरेंट रिएक्शन होगी। सीरियसली ये थोड़ा सा, क्योंकि इसमें कैनोनिकल स्ट्रक्चर्स बनते हैं डिफरेंट, कि ये लोन पेयर यहाँ पे डोनेट होगा, ये बन जाएगा, तो इससे डिफरेंट प्रोडक्ट बनते हैं, राइट। सो ये reaction one of its kind है। आगे कभी कोई क्वेश्चन आएगा इस तरह का तो आप देख सकते हैं। अब देखिए गाइज, इसकी रिएक्शन कराई एच I N anhydrous के साथ, राइट, सपोज एच सी एल के साथ स्ट्रोंग है और बाद में अल्कोहल के साथ भी रिएक्शन हो रही है। सो अब इसमें क्या होगा, देखिए ये जो लोन पेयर हैं, ये लोन पेयर जब भी आप पॉजिटिव चार्ज देखेगा तो लोन पेयर डायरेक्ट अटैक नहीं करेगा इस पे। लोन पेयर सबसे पहले इस तरह से स्टेबलाइज्ड होगा, राइट। सो यहाँ पे इससे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, राइट। अब ये जो नेगेटिव चार्ज है वो इस पे नेगेटिव पे अटैक करता है, क्योंकि ये डोनेट हुआ, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज होगा, राइट। अब जब ये बनता है तो इससे आपको ये मिल जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव, यहाँ पे एच, राइट गाइज। अगेन अब R C H two O H के साथ रिएक्शन हुई, ओ पे लोन पेयर है तो लोन पेयर इस पे अटैक करेंगे, राइट। अब देखिए क्या होगा, अब मैं कैसे अटैक कराऊंगा, मुझे ये ऑक्सीजन पे छोड़ना है, तो जो रिएक्शन पे अटैक हुआ इस पॉइंट पे होगा, जिस तरह से ये जो पॉजिटिव चार्ज है ये भी न्यूट्रलाइज हो जाए, क्योंकि ऑक्सीजन एक हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और ये कभी भी पॉजिटिव चार्ज पे नहीं रहना पसंद करेगा। सो, ये भी रिएक्शन इसलिए हुई थी क्योंकि एलाइलिक जो था कंजुगेशन में था, राइट। सो अभी क्या करेगा, ये अटैक इस पे करेगा, ये जो डबल बॉन्ड है इलेक्ट्रॉन्स इस पे शिफ्ट हो जाएंगे। फाइनली आपका जो प्रोडक्ट बनेगा कुछ इस तरह से बन जाएगा, O C H two R, यहाँ पे एच होगा पॉजिटिव चार्ज के साथ, वो हट जाएगा, राइट। आई होप समझ पा रहे होंगे। सो ये मेरा जो है फाइनल प्रोडक्ट बना। अब इनमें से देखिए क्या बना। सो देखिए गाइस, जब भी आपका किसी कार्बन पे दो ओ आर जुड़े हैं और यहाँ पर दो आर जुड़े हैं, अब ध्यान देखिएगा, इसको आप हमेशा कीटल बोलेंगे। कैसे कंपेयर कर सकते हैं आप कीटोन से कि दो आर हैं और इधर दो डबल बॉन्ड है, राइट। तो कीटल, कीटोन से कीटल। अगर इस आर से मैं एच रिप्लेस कर दूं तो मेरा ये क्या बन जाता है, एल्डिहाइड। सिमिलरली इस आर को मैं अगर रिप्लेस करके एक एच जोड़ दूं तो ये क्या बन जाएगा, एसिटल, एल्डिहाइड एसिटल, आ आ, राइट। सिमिलरली अगर एक आर हटा के मैं यहां पर एच जोड़ दूं तो ये क्या हो जाएगा, हेमी एसिटल, ओके। और अगर यहां पे आर है और एक ओ एच है यहां पे तो क्या हो जाएगा, हेमी कीटल। समझ में आ रहा है गाइस आपको? सो, इसके अकॉर्डिंग अब मैं ये ग्रुप कैसे बनेगा, देखिए ये सी है, इस पे एक एक कार्बन जुड़ा है और एक एक एच जुड़ा है, तो इससे कंपेयर कर सकता हूं O R, O R, H and C, right guys. ये ओ आर है, ये ओ सी ओ आर, तो ये क्या बन गया आपका, एसिटल। समझ में आपको? तो इसका जो आंसर है वो हो गया बी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये कंपाउंड दिए गए हैं कुछ, इसमें कहा गया है कि increasing order of boiling points. Now इनको सब जो कंपाउंड है इन सब का स्ट्रक्चर बना लेते हैं पहले, ओके। नाउ इसमें बॉइलिंग पॉइंट्स बताने हैं। अब देखिए गाइस वन टू वन देखिए, सबसे पहले देखिए अगर जब भी मुझे बॉइलिंग पॉइंट का जो ऑर्डर बताना है उसमें देखिए सबसे पहले एक ऑर्डर रहता है। मैं सबसे पहले ये देखूंगा कि जो बॉइलिंग पॉइंट है वो इंटर जो इंटरमोलिक्यूलर फोर्सेस हैं, अब ध्यान से देखिएगा गाइस, जो इंटरमोलिक्यूलर फोर्सेस हैं उनके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जैसे एच बॉन्ड है, या डाइपोल डाइपोल है। सो अगर उस कंपाउंड में आईएमएस फोर्सेस ज़्यादा हैं किसी में तो उसका बॉइलिंग पॉइंट खुद से ज़्यादा हो जाता है। अगर ये बैलेंस आउट हो रहा है किसी दो कंपाउंड में सेम है, इसलिए मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं दोबारा जाऊँगा फिर मॉलिक्यूलर वेट के पास। जैसे बॉइलिंग पॉइंट इसमें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, यानी ये अगर फोर्सेस हैं इसमें तो बीपी ज़्यादा हो जाता है। सिमिलरली मॉलिक्यूलर वेट जिसका जितना ज़्यादा उसका बीपी उतना ही ज़्यादा। और तीसरा जो मैं बाद में देखता हूँ वो होता है शेप ऑफ द मॉलिक्यूल। ये जो तीन मेन फैक्टर्स है जिस पे मैं देखता हूँ। नाउ अब मैं इसमें देखूँगा इस सबसे पहला जो मेरा जो कंपाउंड है इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिख रही है, लेकिन ये इंटर नहीं इंट्रामोलिक्यूलर है hydrogen bonding. Okay guys, intramolecular hydrogen bonding है। दूसरा जो मेरा कंपाउंड है इसमें, इसमें कोई भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंट्रामोलिक्यूलर नहीं है, लेकिन ये इंटरमोलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना सकते हैं किसी और OH के साथ मिलकर, राइट, ऐसे कुछ। सो इसमें इंटरमोलिक्यूलर बॉन्डिंग है ना, एच बॉन्ड है इंटरमोलिक्यूलर, राइट। सिमिलरली अगर इसमें कंपेयर करेंगे, इसमें भी इंटरमोलिक्यूलर एच बॉन्डिंग है, लेकिन इसको और इसको कंपेयर करें, ये कुछ, ये इसकी जो शेप है वो ज़्यादा स्टेबल है, राइट, लीनियर है, ओके। और साथ ही साथ इसमें डाइपोल मोमेंट भी जीरो है, राइट, इसमें नॉन जीरो है। और ये जो फोर्थ है OH, इसमें तो अगर आप देखें इसमें जो मॉलिक्यूलर वेट है इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो इसमें भी है। नाउ इसमें क्या होगा, इसकी इन सब के कंपैरिजन में मॉलिक्यूलर वेट सबसे लेस है। अब देखिए, अब आप जब क्वेश्चन करेंगे ना, इसको खुद से ही आप, अ, ऑर्डर बना सकते हैं। देखिए सबसे ज़्यादा तो मैं इसमें कैसे बनाऊंगा, ये तो सबसे लेस हो जाएगा क्योंकि मॉलिक्यूलर वेट ही इसमें सबसे कम है, राइट। उसके बाद मैं देखूंगा अब ये तीनों हैं, मॉलिक्यूलर वेट इसमें सबसे ज़्यादा है, इसमें इंट्रामोलिकुलर फोर्सेस हैं, राइट। सो ये क्या होगा, आप देखिए इसमें और इन सब में इसमें अंतर क्या है। इंटरमोलिकुलर फोर्सेस में क्या होता है, जो डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स हैं आपस में टाइटली बाउंड है, सो जिससे जब मैं इसको हीट करता हूं तो ये बॉन्ड ब्रेक करने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए। लेकिन इंटरमोलिकुलर में क्या है, जो कंपाउंड है वो इंटरनली स्टेबल होता है और बाहर वाले कंपाउंड से थोड़ा कम अटैच रहता है, तो इसको हीट देके जल्दी टूट जाए क्योंकि इसे दूसरों से मतलब ही नहीं है, अपने पड़ोसियों से। सो सिमिलरली अगर मैं इन दोनों में इसमें कंपेयर करूं तो इसमें इंट्रामोलिकुलर है तो इसके इन दोनों के कंपैरिजन में बीपी कम हो जाएगा, राइट। और अब मैं इन दोनों कंपेयर करूं तो शेप ऑफ द मॉलिक्यूल यानी जो एच है इसमें ज़्यादा, जो अरेंज्ड फॉर्म है देखने से भी लग रहा है, तो सेकंड और, आ, और जो सबसे ज़्यादा हो जाएगा इसमें वो क्या हो जाएगा, थर्ड। तो थ्री टू वन फोर आपका जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, three two one four, answer C.
आई होप गाइज आपको समझ में आएगा। इसी तरह से आपको इसमें चेक करना रहता है। The best method to prepare cyclohexene from cyclohexanol is by using. अब देखो इसमें क्या है कि साइक्लोहेक्सीन बनाना है from cyclohexanol. So best method क्या होगा, वन बाय वन देखते हैं गाइस। अब देखिए जो इसमें ये क्या है, अभी बताया था आपको ल्यूकस रिएजेंट जो कि कार्बोकैटायन फॉर्मेशन में बनता है। तो सपोज ये OH है, ZnCl2 यहाँ पे कैटलिस्ट की तरह बिहेव करता है, तो मैं फिलहाल HCl ले लेता हूँ। H पॉजिटिव से अटैक करके ये यहाँ पर कार्बोकैटायन बना देगा, राइट। नाउ ये जब कार्बोकैटायन बनाएगा गाइज, इसमें दो कंपाउंड बन सकते हैं आपके। वी नो हम हमेशा जब ल्यूकस रिएजेंट देखते हैं, देखिए या तो Cl नेगेटिव अटैक करके यहाँ पे ये बना देगा, या फिर ये जो H है एली, बीटा एलिमिनेशन हो जाएगा और H हटके ये लोन पेयर यहाँ पे अरेंज हो जाएंगे और यहाँ पे एल्कीन बन जाएगा, राइट गाइज। सो इस केस में मेरा ये प्रोडक्ट तो बन रहा है, लेकिन साइड में साइड साइड प्रोडक्ट भी है। ओके, बी प्रोडक्ट अगर मैं देखूं H concentrated H three P O four के साथ, नो गाइज कंसंट्रेटेड जो H three P O four है वो एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। कंसंट्रेटेड H three P O four के बजाय यहाँ पे कंसंट्रेटेड H two S O four भी होता तो तब भी आपका सेम ही आंसर होता। सो डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, यानी ये H यहाँ से वाटर रिमूव करेगा, इसे कोई मतलब ही नहीं है, राइट, और यहाँ पे एल्कीन बना देगा। सो मुझे अभी देखने से तो लग रहा है ये सबसे बेस्ट यही बन रहा है क्योंकि सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है, राइट। ये क्या है, ई टू एलिमिनेशन हो रहा है। थर्ड जो है एच बी आर के साथ, अगेन गाइज एच बी आर के साथ भी सेम यही होगा, एच सी एल है तो एच बी आर लिख लें यहाँ पे, तो यहाँ पे दो प्रोडक्ट बन जाएंगे, एक तो बी आर वाला, समझ रहे गाइज कैसे बता रहा हूँ मैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, ये एल्कीन, तो यहाँ भी दो प्रोडक्ट बन रहे हैं। तो देखिए इस केस में अभी तक तो ये भी नहीं सही बन रहा है, ये भी नहीं सही बन रहा है, अभी तक ये सही है। एंड कंसंट्रेटेड जब एच सी एल में यूज करूंगा उस केस में भी देखिए जो मेरा आंसर है वो सेम ही रहेगा, राइट, ये और ये, क्योंकि इसमें, इसमें अंतर क्या है, सिर्फ और सिर्फ स्पीड का है। ये थोड़ी फास्ट रिएक्शन होगी Z N C L two की वजह से, ये थोड़ी स्लो हो जाएगी। सो मेरा करेक्ट आंसर क्या हो गया, आंख बंद करके आऊंगा ये बी, राइट। समझ में आएगा इसको कि सिर्फ और सिर्फ इसमें सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है, राइट, और इसमें इन सब में ये प्रोडक्ट एक्स्ट्रा बन रहे हैं, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When phenyl magnesium bromide reacts with tertiary butanol, which of the following is formed? Now phenyl magnesium bromide Grignard reagent है, राइट, तो कुछ इस तरह से MgBr है। यहाँ पे जो नेगेटिव, जो मेन आर एम जी एक्स होता है ना गाइस, उससे कंपैरिजन करें, आर एम जी बी आर लिख लेता हूँ, तो उसमें जो एक्टिव स्पीसी क्या है, कार्बन आयन, आर नेगेटिव। तो सिमिलरली इसमें जो एक्टिव स्पीसी होगी वो ये होगी नेगेटिव चार्जेस पे। सो, अब क्या है कि ये reacts with tertiary butanol. So tertiary मेरा ब्यूटेनॉल कुछ इस तरह होगा और इस जो आर एम जी एक्स है ये मेरा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ये अटैक कर रहा है इस पर, ये कार्बन आयन है। देखिए जब भी आपको आर नेगेटिव दिखे, कोई भी कार्बन आयन दिखे, ये दो तरीके से बिहेव कर सकता है, या तो एज अ न्यूक्लियोफाइल या as a base. So base में वो क्या होगा, जब भी वो किसी नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज को दे, मतलब एसिडिक एच देखेगा तो उसको फैच करके आर एच में कन्वर्ट हो जाएगा। और न्यूक्लियोफाइल में फॉर एग्जांपल जैसे इस केस में मैं देखूँ तो ये क्या करे, एज अ न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है, राइट, और इस तरह से कुछ रिएक्शन हो सकती है फिलहाल के लिए। या फिर अगर ये भी ना देखें, आप इस तरह से देखें, अगर कोई सपोज इस तरह हो सकता आर एक्स है, आर डैश एक्स, तो ये एस एन टू रिएक्शन करके ये निकाल देगा और आर आर डैश बना सकता है। लेकिन हमेशा अगर आपकी एसिड बेस रिएक्शन और न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन दोनों जल्द सेम हो सकती हैं किसी रिएक्शन में, हमेशा सबसे पहले प्रीफर एसिड बेस रिएक्शन होती है। ये नॉलेज आपको देनी थी, ये इस मुझे थोड़ी सी, लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ अगर आप देखें आपको कोई न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन नहीं हो रही है, ये मुझे सिर्फ समझाना था ताकि आगे क्वेश्चन में कोई आए तो दिक्कत ना हो। अब देखिए इसमें देखिए अब एसिडिक एच कैसे देखेंगे, अगर आपके कंपाउंड में कभी भी N H, O H, S H और ट्रिपल बॉन्ड सी एच दिखें, ये मैं आपको बहुत अच्छा शॉर्ट तरीका बता रहा हूं, तो ये जो एच है ये हमेशा एसिडिक एच होंगे, बहुत जल्दी निकल जाएंगे। और इसका रीजन ये है कि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़े हैं ये H, nitrogen, oxygen, sulphur, right. और ट्रिपल बॉन्ड सी भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ज़्यादा है कैपेबिलिटीज या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इस केस में ज़्यादा हो जाती है क्योंकि ये एसपी हाइब्रिडाइज्ड है। एसपी हाइब्रिडाइज्ड में 50% एस कैरेक्टर होने की वजह से जो इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। सो जो अगर मैं इससे कंपेयर करूं एसपी की sp2 से और फिर sp3, बल्कि ये बहुत ज़्यादा होती है sp3, इसका तो होता ही नहीं है बल्कि, राइट। सो ये ऑर्डर रहता है। सो अगर मैं बैक टू द क्वेश्चन आऊँ तो ये क्या करेगा, ओ एच देखा, एसिडिक एच निकाल लेगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा, C C H three C H three and O negative, right guys, समझ में आया आपको। एम जी बी आर लिख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे साथ साथ आपका ये एक कंप्लीट बेंजीन रिंग बन गई, ये एच ले लिया इसने। आंसर क्या है आपका, डायरेक्ट दिख रहा है कि ऑप्शन दिख रहा है बी, बेंजीन बन गया इसका, राइट। समझ में आपको गाइज, ये बहुत जरूरी चीज है, इंफॉर्मेशन छोटी छोटी रहती है, क्वेश्चन करने का हमारा तभी फायदा है जब हम उसको पूरी तरीके से समझें, नहीं तो कोई फायदा ही नहीं है। सो इस क्वेश्चन को देखें guys, the compound, compound A with molecular formula C three H eight is treated with acidified potassium dichromate to form a product B. Now guys, इन्होंने कहा है कोई कंपाउंड ए है जिसका C three H eight O formula है, राइट, और ये जब K two C R two O seven के साथ जब रिएक्शन हो रही है एसिडिफाइड, तो ये बी बना रहा है जिसका formula C three H six O है, and B forms a shining silver mirror on warming with ammonium silver nitrate. Ammonium silver nitrate क्या होता है solution guys, Tollens reagent. Now Tollens reagent अगर ये क्या है, सिल्वर लाइनिंग दे दे, सिल्वर मिरर, यानी जो ये कंपाउंड है ये बेसिकली टोलेंस रिएजेंट के साथ रिएक्शन पॉजिटिव दे रहे हैं, ये इसका मतलब है। और क्या है कि B when treated with aqueous solution of this and sodium acetate gives a product C. तो इन्होंने कहा कि जब मैं इसकी रिएक्शन NH3 C double bond O NH and NH2 के साथ रिएक्शन करा रहा हूं, राइट, ठीक है, हाइड्रोजीन और plus C H three C double O N A, तो कोई प्रोडक्ट मेरा सी दे रहा है और मुझे सी को बताना है, राइट गाइज। नाउ अब एक बात देखिए गाइज, मेरा बी जो कंपाउंड है वो टोलेंस रिएजेंट पॉजिटिव दे रहा है, इसका मतलब जो मेरा बी है it should have a C H O group, ये एल्डिहाइड होना चाहिए। एल्डिहाइड हमेशा सिल्वर मिरर टेस्ट देते हैं। सो सी थ्री इसका अगर मैं कंपाउंड बनाऊं तो कुछ ऐसे होगा, यहाँ पे एक एच होना चाहिए, राइट, और किसी तरह से मैं नहीं जोड़ सकता। इसका मतलब क्या है, बी, भाई देखिए तीन ही ग्रुप थे, अगर मेरा एक और सी होता तब मुझे लगता, अगर सी यहाँ होता एक और तो मैं सोचता यहाँ लगाऊं या यहाँ लगाऊं, इसमें तो कोई ऐसा केस है ही नहीं, इसमें तीन सी हैं भाई, दो सी तो यहाँ पे लग गए और एक इसी से जुड़ेगा और तो कहीं नहीं जुड़ेगा। तो यानी जो मेरा बी है वो ये हो गया, एच आप बैलेंस आउट कर लीजिएगा, मैं एच अभी छोड़ दे रहा हूँ। बी, अब क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन हुआ था बी से, इसका मतलब A should be an alcohol, क्योंकि जब मैं अल्कोहल का करूंगा ऑक्सीडेशन तो वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट होता है। कैसे, देखिए for example C H three C H two C H two O H है, राइट, ये ए है, इसको मैं अगर एक ऑक्सीडाइजेबल एच को, अ, ऑक्सीडाइज कर देता हूं ओ एच में तो ये कन्वर्ट हो जाएगा इसमें। समझ में आ रहा है गाइस, क्योंकि एक कार्बन पर दो ओ एच अनस्टेबल रहते हैं, राइट। सो जो मेरा ए है वो ये है, मैं आपको जस्ट नॉलेज के बता रहा हूं इसमें कि ए क्या है। अब इसमें बेसिकली हमसे सी पूछा गया है। अब देखिए गाइस, इसमें इसकी जो रिएक्शन हो रही है वो इस वाले कंपाउंड के साथ हो रही है। देखिए गाइस, अब इसको कैसे करेंगे, जब भी आपके गाइस इस टाइप का कंपाउंड होता है जिसमें आपका फॉर एग्जांपल एक तो ये कंपाउंड है और दूसरी रिएक्शन हो रही है अमाइंस के साथ, या suppose X N H two, X मुझे क्या है मुझे उससे मतलब ही नहीं है। अगर मेरा दो रिएजेंट है दोनों में ये मिला मुझे तो मैं आंख बंद करके, इसकी मैंने एक ट्रिक की वीडियो भी बनाई है वो देखिएगा, ये बॉन्ड एच टू ओ निकाल दूंगा, राइट, और यहाँ पे C R double bond N और एक्स इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा। ओके, सो सिमिलरली मैं इस कंपाउंड में भी ऐसा करूंगा। नाउ अब क्वेश्चन ये है कि इसमें ये भी एन एच टू है और एक ये भी एन एच टू है, तो इसमें कौन सा एन एच टू इस तरह से यूज होगा इस डबल बॉन्ड के साथ। अब देखिए गाइस, ये एन ए है, इसका जो लोन पेयर है, अगर आप मैकेनिज्म देखेंगे इसकी, ये इसके साथ कंजुगेशन में है, लेकिन ये फ्री है एकदम, राइट। सो जब भी कोई फ्री लोन पेयर वाला एन एच टू होगा आपको उसको लेना है। सो आप एच टू ओ कैसे निकालेंगे, देखिए ये ओ और ये दो एच और इसको जोड़ के आपका कुछ इस तरह का कंपाउंड बन जाएगा। अब देखिए C H three C H two और ये ओ था, ये सी वाला ओ इसके साथ जुड़ गया तो ये वाला एन ये आ गया, इसके साथ एक एन एच था, इसके साथ सी डबल बॉन्ड ओ था और इसके साथ एन एच टू था, तो सेम प्रोडक्ट बन गया। और जो आपका आंसर है वो यही है, A. Right guys, I hope आपको ये समझ में आएगा। इतना कोई टफ नहीं था, सिर्फ आपको ये एल्डिहाइड देखना था कि एल्डिहाइड बन रहा है क्या, राइट। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए guys, one propanol and two propanol can be best distinguished by, ये रिएक्शंस दी हुई हैं। अब देखिए वन प्रोपेनॉल कुछ इस तरह से है और टू प्रोपेनॉल कुछ इस तरह से है। वन बाय वन देखते हैं गाइस। सो जो oxidation with K M N alkaline K M N O four, देखिए गाइस एल्कलाइन के एम एन ओ फोर बहुत ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और वो ऑल द वे जो कंपाउंड है आपका उसको एसिड्स में कन्वर्ट कर देता है। सो जो सी ये है, राइट, इसको क्या करेगा, डायरेक्टली सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट कर देगा। कैसे, देखिए ये एच एच यहाँ पे दो एच है, तो क्या क्या करता है, इस एच को भी ओ एच में कन्वर्ट कर देगा और इस एच को भी ओ एच में कन्वर्ट कर देगा। सो ये डिहाइड्रेशन हो जाएगा और यहाँ पर आपका एसिड बन जाता है। सिमिलरली इसमें जो एच है इसको ऑक्सीडाइज करके ओ एच में कन्वर्ट कर देगा, राइट। तो इस तरह से कुछ हो जाएगा यहाँ पर और ये रिमूव होके यहाँ पर कीटोन बन जाएगा, राइट। नाउ अब इसके बाद क्या किया है इन्होंने, फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन करा दी। अब फेलिंग सॉल्यूशन में गाइस अब देखिए रिएक्शन होगी, ये एसिड है और ये कीटोन है, दोनों ही फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन नहीं देते हैं। फेलिंग सॉल्यूशन एल्डिहाइड्स के साथ पॉजिटिव रिएक्शन देगा, राइट, एल्डिहाइड्स के साथ पॉजिटिव रिएक्शन देगा, एसिड्स के साथ नहीं देता until unless this is formic acid. Formic acid के साथ फेलिंग सॉल्यूशन पॉजिटिव रिएक्शन देगा, लेकिन दूसरे एसिड्स के साथ या कीटोन्स के साथ कोई रिएक्शन नहीं देता, राइट। तो इसका मतलब ये तो मेरा ऑप्शन है ही नहीं। Again oxidation with acidic dichromate followed by reaction with Fehling solution, same acidified dichromate के साथ रिएक्शन करके जो के एम एन ओ फोर के साथ बनती है वही होगा, ये सी डब्ल्यू एच में, और सिमिलरली ये कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा। अगेन फेलिंग सॉल्यूशन के साथ कोई रिएक्शन नहीं देंगे, तो ये भी ऑप्शन नहीं है। Again oxidation by heating with copper. Now देखिए कॉपर के साथ जब मैं हीट करता हूं, अब इसमें क्या होगा, के एम एन ओ फोर या K two C R two seven आपका directly all the way oxidise कर सकता था किसी कंपाउंड को जहां तक वो हो सकता है, लेकिन इस केस में क्या है, Alcohols को ये सिर्फ एल्डिहाइड्स में ही या कीटोन्स में ही कन्वर्ट करते हैं, नेक्स्ट स्टेप एसिड्स पे नहीं जाते, राइट। सो इन कॉपर को जो हीट करके ये फायदा रहता है, इस रिएजेंट की ये महत्ता है। सो इसका मतलब जब मैं इसको क्या होगा, ये सी एच ओ में कन्वर्ट हो जाएगा और ये आपका कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसके बाद फेलिंग सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन हो रही है, यस ये हो जाएगी। क्या होगा, अब फेलिंग सॉल्यूशन के साथ जब मैं रिएक्शन करूँगा तो ये पॉजिटिव रिएक्शन देगा और ये नो रिएक्शन देगा। समझ में आ रहा है आपको? इसका मतलब जब आप रिएक्शन होगी तो यहाँ पे रेड कलर का कुछ कंपाउंड दिखेगा, कुछ लाल कलर दिखेगा और इस पर कोई भी चेंज नहीं आएगा, राइट। तो इसका मतलब क्या होगा, आप कह सकते हैं जिस पे लाल कलर आए ये प्राइमरी है और जिस पे कुछ चेंज नहीं आया वो सेकेंडरी है। तो ये आपका आंसर दिख रहा है। नेक्स्ट है oxidation with concentrated H two S O four followed by the reaction with Fehling solution. ना जैसे मैंने आपको बताया था कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ जब हीट करते हैं ये एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, राइट। तो ये सिंपल सिंपल क्या करेगा, एल्कीन में कन्वर्ट कर देगा इसको, एच है जो यहाँ पे, राइट, एच टू ओ निकाल देगा और यहाँ पे एल्कीन्स बना देगा। अब देखिए गाइज आगे पहली बात तो जो मेरा फेलिंग सॉल्यूशन है वो एल्कीन्स के साथ रिएक्शन देगा ही नहीं, और वैसे भी अगर आप देखें अगर इन केस देता भी कोई और भी मैं रिएजेंट यूज कर लूंगा तो ये दोनों सेम एल्कीन्स हैं। अब मैं आगे क्या डिफ्रेंशिएट करूंगा इसमें, राइट, तो ये भी नहीं है। समझ में आया गाइज? अब एच टू एस ओ फोर के साथ डिहाइड्रेशन ऐसे होगा गाइज, ओ एच, ये एच टू एस ओ फोर है, एच आयन वो नेगेटिव दे देगा, ये सी सी पॉजिटिव बना देगा और हीट हो रहा है तो ये एच देके ये इलेक्ट्रॉन स्टेबल हो जाएगा, राइट। समझ में आया आपको? So next question, so which one of the following will most readily be dehydrated in acidic condition? सबसे ज्यादा कौन सा होगा? जैसे मैंने अभी आपको पहला एग्जांपल दिया था कि आर ओ एच, सपोज ये C H three C H two O H है, ये एच आयन से रिएक्शन करेगा, राइट, हीट करेंगे, राइट, तो क्या होगा, C H three C H two या पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, यानी कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन हो रही है। सो, और जब हम हीट करेंगे इसमें कार्बोकैटायन बनने के बाद, तो जो एक एच है वो इस तरह से रिमूव होके एल्कीन में कन्वर्ट हो जाएगा। सो, जिसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड बन रहा होगा, सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन बन रहा होगा, वो मेरा प्रोडक्ट हो जाएगा। अब देखिए, अब मैं वन बाई वन बनाता हूँ। ए में जब मैं यहाँ पर ओ एच हटा के पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा और हटा के ये एच निकाल के ये कंपाउंड बन जाएगा मेरा कुछ ऐसे। जो बी में मेरा जो कंपाउंड बनेगा ओ एच हटा के कार्बोकैटायन और कुछ इस तरह से कंपाउंड बन जाएगा। सिमिलरली सी में यहाँ पे ओ एच हटा के ये बन जाएगा और अगेन यहाँ पर पॉजिटिव इधर आ जाएगा। जो डी है इसमें मेरा यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये suppose most stable double bond बना सकता हूँ, यहाँ भी बन सकता था लेकिन ये ज़्यादा स्टेबल है क्योंकि अल्फा एच इसमें ज़्यादा है, सो ये ले लिया मैंने, सबसे स्टेबल ही बनाया है। ओके, अब देखिए ये जो डबल बॉन्ड है इसके साथ कंजुगेशन में है, ये डबल बॉन्ड है इसके साथ कंजुगेशन में है, ये डबल बॉन्ड किसी के साथ कंजुगेशन में नहीं है, ये डबल बॉन्ड है ये किसी के साथ कंजुगेशन में नहीं है। फिलहाल ये दोनों ज़्यादा स्टेबल दिख रहे हैं और इनफैक्ट सेम दिख रहे हैं प्रोडक्ट। नाउ अब इन दोनों को कंपेयर कैसे करोगे? अगर आप इन दोनों के कार्बोकेटाइन जो फॉर्म हुआ था उसको देखें, यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज था और यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज था। अब देखिए इनमें जो सबसे ज़्यादा ज़्यादा स्टेबल है वो किसका है, वो है ए, क्योंकि इसमें सिर्फ यही कार्बोकेटाइन बन रहा है। अगर आप इस केस में देखते हैं ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, लेकिन इसमें ऐसे देखिए, देखिए अगर मैंने इस केस को लिया और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बना दिया, लेकिन इसके साथ इसका एक और स्ट्रक्चर बन सकता है जिसमें ये जो डोनेट हो रहा है और यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चार्ज इस तरह से आ सकता है, लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ यही एक कार्बोकेटाइन बन रहा है, तो ये ज़्यादा स्टेबल है, इसलिए ये सबसे ज़्यादा स्टेबल है और ये ए आपका आंसर है, राइट। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए guys, the product of combustion of an aliphatic thiol RSH at 290 Kelvin R. Now guys देखिए इस क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। जब भी आपका कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जैसे इन्होंने एलिफेटिक थायोल लिया R S H for example में C H three S H ये ले लेता हूँ, इसमें जितने भी मेरे, अ, एलिमेंट्स हैं, इसमें कार्बन है, एक हाइड्रोजन है और एक सल्फर है। इन सब का जब भी कंबशन होगा किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड का, तो आप उसमें क्या करें, इन सब के ऑक्साइड्स बना दें जो मोस्ट कॉमन होते हैं। सी का सी ओ टू में, एच का एच टू ओ में और एस का एस ओ टू में। यही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप मीथेन है, मीथेन को कंबशन करते हैं, बर्न करते हैं ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीडाई-, ऑक्सीडेशन होता है, राइट। अब मैं इसमें देखिए सी और एच हैं दो, ऑब्वियसली एनर्जी एनर्जी तो सब में रिलीज ही होगी, कंबशन प्रोसेस है। सो, अब इसमें सी और एच है, अब मुझे इसका प्रोडक्ट बताना है, तो देखिए सी है, सी का O two, C O two बना दो, कंप्लीट कंबशन हो रहा है मान के चल रहा हूँ। एच है, इसका एच का एच टू ओ में कन्वर्ट कर देता हूँ, ऑक्साइड्स बना दिए इन सबके, ये आपका फाइनल आंसर हो गया, राइट। सिमिलरली आप कुछ भी देख सकते हैं इसमें, राइट। सो इसमें आपका जो आंसर है वो क्या हो गया, बी। कुछ भी नहीं देखना था गाइस इसमें, राइट। और H two O liquid form में बनेगा, राइट, गैसेस फॉर्म में नहीं होगा, ये ध्यान रखिए, हमेशा जब भी होगा वो लिक्विड फॉर्म में ही बनता है, राइट, गैसेस फॉर्म में नहीं बनेगा, राइट। सो इसमें भी सी ओ टू गैस निकलती है, एल ओ टू, ये तो जो स्टैंडर्ड आपका कंबशन वाला है वो ये सब यही है, राइट। आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा। ये एक ट्रिक है, आप ऐसे लेके चले कि एच टू ओ लिक्विड में लेगा, S O two gaseous state में होगी और सी ओ टू गैसेस स्टेट, जो प्रॉपर गैसेस हैं वो तो सी ओ टू में होगी और एच टू ओ है भी लिक्विड फॉर्म में होगा, वेपर्स के फॉर्म में नहीं होता। In C H three C H two O H the bond that undergoes heterolytic cleavage mostly is. अब देखिए गाइज, दो मेरे सेम कंपाउंड है या सेम एलिमेंट है, और इस केस में सपोज दो डिफरेंट एलिमेंट से सपोज एक्स मान लेते हैं, कुछ भी जेड मान लेता हूँ, ये अगर सेम है तो इसको आप क्या बोलते हैं, होमोलिटिक। यानी अगर ये बॉन्ड टूटता है तो इसको क्या बोलेंगे, होमोलिटिक क्लीवेज।
और अगर ये दोनों डिफरेंट हैं और ये तब बॉन्ड टूटता है, इसको क्या बोलते हैं आप? हेट्रोलिटिक क्लीवेज। सो अब इस बात को अगर ध्यान में रखें तो ये तो आपका आंसर यहाँ पे ही कट गया। अब इसमें देखना है आपको। अब देखिए जो ये हेट्रोलिटिक क्लीवेज है ये दो चीज पे मेनली डिपेंड करेगा। एक तो साइज डिफरेंस इन दोनों एलिमेंट्स के, साइज डिफरेंस जितना ज्यादा उतना आसान उस बॉन्ड को तोड़ना होगा, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो डिफरेंस है जितना ज्यादा उतना ज्यादा आसान होगा इन तोड़ने के लिए, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दोनों के। सो अगर आप इन तीनों कंपाउंड्स में अगर आप सबसे पहले देखिए कार्बन एंड हाइड्रोजन सारे इनमें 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 अगर कंपेयर करें ऊपर से तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में सबसे ज्यादा साइज का डिफरेंस है। कार्बन एंड हाइड्रोजन में सपोज ये मान लें आप, और सी एंड ओ में सपोज ये सी है और ये ओ है, तो सबसे ज्यादा जो साइज का डिफरेंस है किसमें, ओ एंड एच वाले में, इसमें। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस भी सबसे ज्यादा क्या है, ओ की ऑक्सीजन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कार्बन हाइड्रोजन में, और एच सबसे कम, तो इसका मतलब ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस भी सबसे ज्यादा है। सो ये और आसान हो गया बॉन्ड तोड़ना, राइट। सो सबसे जल्दी कौन सा टूटेगा, डी वाला, O H, right. Hydrogen bonding is maximum in, इन तीनों के मैंने स्ट्रक्चर बना लिए। अब इसमें कहा हाइड्रोजन बॉन्डिंग मैक्सिमम किसमें ज्यादा है। अब देखिए इसमें तो कोई हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ही नहीं, राइट। देखिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग कब होती है, देखिए जब भी फोन एफ ओ एन ये एलिमेंट्स होते हैं, यानी इनसे जुड़े कोई जो हाइड्रोजन है, एफ से जुड़ा कोई एच होना चाहिए या ओ से जुड़ा कोई एच होना चाहिए, एन से जुड़ा कोई एच है, जब ये किसी इनमें से एफ ओ एन किसी भी होना चाहिए, मतलब ये एफ भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है एफ ओ एन, किसी से भी, राइट। इनसे ये जो इस इनमें से किसी एलिमेंट से जो एच जुड़ा है और वो जब इन एलिमेंट से किसी के साथ भी बॉन्डिंग रखता है तो तब उस केस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग रखेंगे। नाउ इस केस में ऑक्सीजन के साथ कोई डायरेक्टली एच कोई नहीं जुड़ा, ये इथाई ईथर है बेसिकली वैसे भी, सो ये तो है ही नहीं। सिमिलरली जो आपका सी ऑप्शन है वो भी इसी वजह से कट गया, इसमें कोई हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ही नहीं क्योंकि एफ ओ एन के अलावा किसी में नहीं होगा। सिमिलरली अब देखिए, अब इस केस में जो नाइट्रोजन है इसके साथ कार्बन जुड़े हुए हैं, डायरेक्ट कोई एच नहीं जुड़ा, तो ये भी कट गया यहां से। अब मैक्सिमम कह ले या इकलौता हाइड्रोजन बॉन्डिंग कह ले, आपका यही है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग इसमें कैसे बनेगी, ये ऑक्सीजन है, राइट, इसका H O C H two C H three, इस टाइप से हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है इसमें, राइट। ये क्या है, एच बॉन्ड। सो आपका आंसर क्या है, ए।
H B R reacts fastest with इन सब में से किसमें? ये मैंने स्ट्रक्चर बना लिए। अब एच बी आर किसमें करेगा? देखिए ओ एच है, एच आयन के साथ रिएक्शन होगी, ये अटैक करेगा और यहाँ पर कार्बोकेटायन बन जाएगा, राइट। सो फास्टेस्ट किसमें होगा? जिसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटायन बन रहा होगा। तो डायरेक्टली अब क्या करें, ये लोन पेयर है, अटैक करेगा और सब में कार्बोकेटायन बना देता हूँ मैं। ओके, सो अब इसमें देखिए ये टर्शियरी कार्बोकेटायन बन रहा है, ये प्राइमरी है, ये सेकेंडरी है, ये भी प्राइमरी है। तो मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटायन इसमें बना है, तो सबसे फास्ट रिएक्शन भी ए ही देगा, राइट। आंसर ये हो गया हमारा। An industrial method of preparation of methanol is, अब देखिए गाइज इसमें कोई ऐसा लॉजिक नहीं लगेगा, इंडस्ट्रियल मेथड है। अब देखिए इसमें तो नॉलेज ही जरूरत है। अब देखिए आपको मैं बताता हूँ, जो भी इंडस्ट्रियल मेथड है मिथेनॉल का, C H three O H का प्रिपरेशन का, उसमें क्या होगा, कैटालिटिक रिडक्शन करते हैं ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ का by Z N O C R two O three, यानी जिंक ऑक्साइड और क्रोमियम ऑक्साइड के मिक्सचर से कैटालिटिक रिडक्शन करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड का। एंड जो एक कार्बन मोनोऑक्साइड है वो डायरेक्टली नहीं लेते, बेसिकली हम वाटर गैस यूज करते हैं, राइट। वाटर गैस है C O plus H two, right. C O plus H two का जो रिडक्शन है Z N O C R two three के साथ होता है, राइट। सो रिएक्शन कैसे होगी, C R, C O plus two H two, यहाँ पे Z N O C R two O three, इससे लगभग दो सौ ए टी एम टेम्परेचर होता है, वेरी हाई टेम्परेचर होगा, लगभग चार हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड टू पैंतालीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड का लगभग टेम्परेचर रहता है, और ये इसको कन्वर्ट कर देता है इसमें C H three O H में। सो जो आपका इसमें आंसर है वो ए ही है। आप इसको ध्यान रखें कि बेसिकली यही यूज होगा, वाटर गैस यूज करते हैं। कोई अगला क्वेश्चन आपका ऐसे बन सकता है कि सी ओ इसमें कहाँ से यूज होती है। Diethyl ether on heating with concentrated H I gives two moles of, अब देखिए इसमें क्या पूछा गया है, C H three C H two O C H two C H three, diethyl ether हो गया है। अब जब मैं इसका एच आई के साथ रिएक्शन करूंगा जिसमें एक्टिव स्पीसी एक प्रोटॉन है क्योंकि एक एसिड है, तो इसमें जो ऑक्सीजन के लोन पेयर है उनमें से एक अटैक करता है इस पर, और ये आपका लगभग यहाँ पर O H positive C and C इसमें रह जाता है। नाउ बिकॉज ये दोनों सेम बॉन्ड है, कोई सा भी बॉन्ड टूट जाए, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको तोड़ देता हूँ, और यहाँ पर आपका एक तो ये C H three C H two O H में कन्वर्ट हो जाता है, और प्लस यहाँ पर C H three C H two positive, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो पॉजिटिव चार्ज इस पे आ गया, राइट। और जो ये आई है इसका आई नेगेटिव इस पे अटैक करके C H three C H two I में बना देते हैं, राइट गाइस, समझ में आपको।
नाउ अगेन जो ये वाला कंपाउंड है फिर से एच आई के साथ रिएक्शन करेगा, यानी एच आई से रिएक्शन करेगा, ओ एच टू बनेगा, ये निकलेगा, C H three C H two positive बनेगा, इसका आई नेगेटिव फिर से अटैक करेगा इसके ऊपर, वो C H three C H two and I में कन्वर्ट हो जाएगा। बहुत सिंपल रिएक्शन है। तो क्या बना, एक तो ये जो इथाइल आयोडाइड से एक तो ये मोल बन गया मॉलिक्यूल, और एक इसका ये मोल बना, तो यानी two moles of ethyl iodide बनेगा मेरा इसमें। बहुत सिंपल रिएक्शन थी। आई होप गाइज आपको थोड़ा सा भी आइडिया होगा तब भी आपको समझ में आ गया होगा, right. The compound which reacts fastest with Lucas at Lucas reagent at room temperature. Again वही सेम क्वेश्चन है गाइज, कार्बोकेटाइन स्टेबिलिटी पे डिपेंड कर रहा है ये। अब इनमें जो सबसे ज्यादा जो स्टेबल कार्बोकेटाइन बने वो कैसे बनेंगे, देखिए इसका OH हट जाएगा, सिमिलरली इसका OH हट के मैं कार्बोकेटाइन बना दूंगा, इसका हटा दूंगा और ये हटा के कार्बोकेटाइन बनाऊंगा। कैसे, देखिए इसमें जो मेरा कार्बोकेटाइन बन जाएगा वो यहाँ पे बनेगा, इसमें इधर बन जाएगा, इसमें इधर बन जाएगा और राइट इसमें इधर बन जाएगा। सो जिसमें सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बनेगा वो मेरा सब मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन और सबसे ज़्यादा फास्ट रिएक्शन उसी में होगी। तो ये डी में टर्शरी कार्बोकेटाइन बन रहा है और ये मोस्ट स्टेबल होगी और ये सबसे फास्ट रिएक्शन देगा, right. So D is our answer. Ethyl alcohol is heated with concentrated H2SO4, the product formed is. Ethyl alcohol को कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ हीट किया तो मुझे पता है गाइज, सबसे पहले तो देखिए गाइज डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, मुझे आगे की सोचनी, मैं आपको इसकी, अ, जो मेथड है वो बता चुका हूँ। तो सिंपल क्या करेगा, देखिए इस पे OH है, एक H यहाँ का लेगा, राइट, H2 निकाल देगा और बॉन्ड बना देगा इस तरह का, सिंपल we know कैसे गाइज। देखिए C H two C H O H और ये H, ये डिहाइड्रेट कर लेगा, इसको निकाल देगा माइनस एच टू ओ और इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। प्रोसेस मैं आपको अभी बता चुका हूँ कैसे बनाता कि ये प्रोटोनेट होगा, राइट, ओ एच टू बनेगा, ओ एच टू निकल के निकल जाएगा, कार्बोकेटाइन बनेगा, ये एच हाइड्राइड शिफ्ट होगा और यहाँ पर डबल बॉन्ड बन जाएगा। समझ में गाइज? तो इसका मतलब आंसर क्या हुआ, C, C two H four alkene में ही बनेगा गाइज, और किसी में नहीं बनेगा। ये एल्केन हो गया, एल्काइन हो गया, राइट। सो गाइज इस क्वेश्चन में अगर देखें, इन सबका एक स्ट्रक्चर बना देता हूं मैं, तो C double bond S S इस तरह बनेगा, right, C two H five O H इस तरह से, सी सी एल फोर कुछ टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बन जाएगा and C H C L three भी कुछ ऐसा एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर बन जाएगा। नाउ जब मुझसे पूछा है कि कौन सा सोल्यूबल है वाटर में, तो मैं देखूंगा सबसे ज्यादा चांसेस किसके हैं। देखिए जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए ना आपके, सबसे पहले आप ये देखें एच बॉन्ड किसके साथ बन रहा है, जिसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है वो बहुत जल्दी सोल्यूबल हो जाएगा। तो इसमें अगर आप देखते हैं guys H O and H, तो इसे अगर मैं देखें इस एच के साथ ये बेसिकली ओ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहे हैं, राइट, एफ ओ एन इसके अलावा किसी में भी नहीं है एलिमेंट। तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ये बेसिकली सोल्यूबल है। सिमिलरली मेरा अगर यहाँ पे अमोनिया होता, राइट, अगर मेरा यहाँ पर अमोनिया होता वो भी सोल्यूबल ही होता और वो भी सेम रीजन यही होता due to the formation of H bond, right. So आप बी आंसर है। The correct statements about the following reaction sequence is are. Now देखिए गाइज, क्यूमीन की रिएक्शन हो रही है O2 और H3O positive के साथ, उसका बाद जो P बना उसकी CHCl3 and NaOH के साथ रिएक्शन हो रही है, राइट। और जो ये रिएक्शन हुई उसमें Q एंड R बने हैं। अब इनमें ये रिएक्शन अलग से लिखिए गाइज, इस Q की रिएक्शन हुई NaOH PHCH2Br के साथ और S बना, और उसके बाद आपको ये आंसर देने हैं। ये वन ऑफ द गुड मतलब बेस्ट क्वेश्चन है गाइज अल्कोहल ईथर में, आपको ये समझ में आना चाहिए। देखिए गाइज, अगर मैं ये रिएजेंट देखूं, इसको देखते ही मुझे सबसे पहले क्यूमीन प्रोसेस का याद आ जाना चाहिए। अगर मुझे क्यूमीन प्रोसेस नहीं आती गाइज तो मेरा क्वेश्चन मेरा गलत हो जाएगा। क्यूमीन प्रोसेस में क्या है कि जब भी कोई आपका क्यूमीन है, जैसे ये C nine S twelve, balance out कर लीजिएगा, तो जब भी क्यूमीन की इसके साथ रिएक्शन होती है, क्यूमीन प्रोसेस है बेसिकली गाइज, ये इसको डायरेक्टली आपको गाइज अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है। ये, ये डायरेक्ट प्रोडक्ट है आपका पी, ये प्रोसेस आनी चाहिए। वाया किसके, अगर आप कोई पूछे वाया, तो वाया बेसिकली क्या है, O2 के साथ जब रिएक्शन होती है, राइट, तो आपका यहाँ पहले एक परऑक्साइड बन जाता है। कैसे, देखिए ये ओ ओ एच, उसके बाद जब इसका हाइड्रोलिसिस होता है तो ये बेसिकली इसमें कन्वर्ट हो जाता है। तो आपको ये पता होगा ये इंटरमीडिएट है इस रिएक्शन का, राइट। सो फिलहाल मुझे ये तो पता लग गया। अब क्या होगा, ये P बन गया मेरा। अब जो ये P है इसकी मेरी CHCl3 और NaOH के साथ रिएक्शन कराई। नाउ अगेन गाइज ये एक नेम रिएक्शन है, Reimer Tiemann reaction. I hope guys आपको पता होगा। तो इसमें अकॉर्डिंग क्या है, जो OH के साथ फिनोल के साथ जब भी CHCl3 और NaOH की रिएक्शन होगी तो इसमें CHO जोड़ देता है। CHO कैसे जोड़ेगा, एक तो ऑर्थो पोजीशन पे और एक पैरा पोजीशन पे। नाउ इन दोनों में अब जैसे इसमें बताया ये दो प्रोडक्ट बने, तो ये Q है और ये बेसिकली R है। इसमें ये माइनर होता है, ये मेजर होता है। रीजन बीइंग जो ये CHO है, देखिए C डबल बॉन्ड O और H इस तरह से है। अब इसमें क्या है, again guys hydrogen bonding, H और O के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसकी वजह से ज़्यादा स्टेबल है और ये मेजर प्रोडक्ट होता है, राइट। समझ में आया गाइज आपको, ये आपका P है और ये आपका Q एंड R हो गया। इस Q की जो रिएक्शन है मैं यहाँ लिख देता हूँ गाइज, इस जो Q की रिएक्शन है वो अगेन आपकी NaOH PHCH2Br के साथ कराई गई है। सो, इसमें क्या होगा, देखिए NaOH का OH नेगेटिव क्या करेगा, ये जो H है एसिड बेस रिएक्शन करेगा, H निकाल लेगा, राइट, हाइड्रोजन बॉन्डिंग में। लेकिन गाइज ये तो एसिड बेस रिएक्शन के साथ तो अवेलेबल रहेगा ही। सो O नेगेटिव और ये CHO हो जाता है यहाँ पे। समझ में आ रहा है गाइज, रिएक्शन के साथ साथ चलिए आप।
अगेन जो ये मेरा P H C H two B R है, राइट, सो ये जो बॉन्ड है इस पे अटैक करेगा एस एन टू रिएक्शन के साथ, मेरा ये बी आर निकल जाएगा और जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा इधर O C H two P H, right, ये पी एच था और यहाँ पर सी एच ओ है, तो ये मेरा कंपाउंड बना एस, राइट। ये हो गया आपका कंपाउंड्स। नाउ इसमें इन्होंने अब ये कहा है कि ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब देखिए मैंने ये पी क्यू आर एस अलग से लिख लिया ताकि अब कंफ्यूजन ना हो। अब इसमें ये पूछा गया है कि आर इज स्टीम वॉलेटाइल। अब मेरा आर क्या है ये, तो क्या आर मेरा स्टीम वॉलेटाइल है? अब देखिए इसमें सबसे पहले आपको स्टीम वॉलेटाइल का मतलब पता होना चाहिए। देखिए गाइस, कुछ कंपाउंड होते हैं कि जो नॉर्मल टेम्परेचर के ऊपर करते हैं, अगर नॉर्मल टेम्परेचर करेंगे तो ब्रेक हो जाते हैं। कुछ टेम्परेचर कंपाउंड होते हैं जो थोड़ा सा और टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ब्रेक हो जाते हैं। कुछ कंपाउंड्स इतने स्टेबल होते हैं कि जब स्टीम यानी बहुत ही वेरी हाई टेम्परेचर यूज करेंगे तब जाके ब्रेक होते हैं। तो ये जो मोस्ट स्टेबल, मोस्ट तो नहीं, ये जो एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड्स होते हैं उनको आप स्टीम वॉलेटाइल कंपाउंड्स बोलेंगे। सो जिसमें ज़्यादा स्टेबिलिटी है किसी भी वजह से वो स्टीम वॉलेटाइल हो जाएगा। सो अगर आप इसमें देखें आर स्टीम वॉलेटाइल है क्या? R is not a steam volatile. अगर यहाँ पे होता क्यू, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग है और ये एक्स्ट्रा स्टेबल है तो ये क्यू स्टीम वॉलेटाइल है क्योंकि एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी है इसमें, लेकिन ये नहीं है तो आर आपका गलत है। Now Q gives dark violet colorization with 1% aqueous FeCl3 solution. Now देखिए गाइस, ये बेसिकली क्या है? F 1% aqueous FeCl3 solution basically ferric chloride test में यूज किया जाता है। नाउ फेरिक क्लोराइड टेस्ट है क्या? ये टेस्ट है जो मेन टेस्ट है फिनोल का है। फिनोल में क्या होता है, FeCl3 1% aqueous ले लेते हैं, इसे डाइल्यूट जब लेता है तो इसमें कलर चेंज हो जाता है, समझ में आपको? ना जो कलर जो भी बनेगा आपका उसमें से क्या क्या बन सकते हैं कि ब्लू बन सकता है, वॉयलेट बन सकता है, पर्पल बन सकता है, ग्रीन बन सकता है या रेड ब्राउनिश कलर हो सकता है, समझ रहे? Blue, violet, purple, green, red, brownish. अगर इसमें रिएक्शन करके ये कोई सा भी बनता है, फिनोल या फिनोलिक टाइप का कोई भी कंपाउंड है, तो ये 1% ये पॉजिटिव टेस्ट दे रहा है। इनके अलावा देखिए इनोल्स होते हैं और सल्फ्यूरिक एसिड्स होते हैं या ऑक्साइम्स होते हैं जो पॉजिटिव टेस्ट दे देते हैं, लेकिन फिलहाल में उससे मतलब नहीं है। अभी देखिए, यानी अगर फिनोल, फिनोलिक टाइप का कोई कंपाउंड है वो चेंज कलर देगा। अब क्यू में देखिए आप, क्यू में ओ एच है और सी एच ओ है, क्या ये आपका जो कलर डार्क वॉलेट कलर देगा? देखिए वॉलेट ये रहा, यस दिस इज ट्रू, ये देगा।
सही। S gives yellow precipitate with two four dinitrophenyl hydrazine. अब इसको भी मैं अभी देखते हैं, पहले इसको देखिए। S gives dark violet coloration with one percent aqueous FeCl3 solution. S इसमें क्या फिनोलिक कंपाउंड है, कोई OH नहीं है, तो ये गलत है, राइट। अब तो ये हो गया। अब सी ऑप्शन को देखिए, सी थोड़ा सा डिफरेंट है। Now guys two four dinitrophenyl hydrazine यानी टू फोर डी एन पी एक टेस्ट का नाम है जो बेसिकली कार्बोनिल कंपाउंड्स का टेस्ट होता है, यानी सी एच ओ या कार्बोनिल यानी का कीटोन्स या एल्डिहाइड ग्रुप्स की प्रेजेंस को बताता है। जो आपका कार्बोनिल कंपाउंड है उसमें से एलिफेटिक हाइड्राइड एल्डिहाइड हो सकते हैं या एरोमेटिक एल्डिहाइड हो सकते हैं या फिर कीटोन हो सकते हैं। सिंपल, ये सब पॉजिटिव टेस्ट देते हैं, राइट। अब ये टेस्ट होगा कैसे कि जब भी आपका कोई एल्डिहाइड है या ये जो मैंने बताया आपको एल्डिहाइड या कीटोन है, तो टू फोर डी एन पी जो टेस्ट है आपका वो कंपाउंड है वो येलो कलर का होता है। और अगर कोई आपका यहाँ पे एल्डिहाइड है फॉर एग्जाम्पल, वो यानी पॉजिटिव टेस्ट देगा, तो ये जो येलो कलर है वो चेंज हो जाता है रेड, ऑरेंज या येलो में। आई I mean mean, मतलब येलो का जो कलर होगा इनके अलावा कोई और में नहीं कन्वर्ट होगा, यानी येलो अगर येलो ही रहा, यानी समझ आपको गाइस। सो यहाँ पे जो टू फोर डी एन पी है ये क्या है, हाइड्राजीन, वो हाइड्राजीन कन्वर्ट हो जाता है हाइड्राजोन, वो उसका ये इनमें से कोई कलर होता है, राइट। सो इसमें क्या क्या है कि S gives yellow PPT with two four D N P. तो मैंने क्या बताया आपको गाइस, सी एच ओ है, एल्डिहाइड है, एरोमेटिक एल्डिहाइड देते हैं पॉजिटिव टेस्ट, तो यानी येलो पीपीटी देगा, राइट। येलो था इसमें कलर का डीएनपी, और जब आपने एल्डिहाइड में डाला तो एक पीपीटी बन जाएगा, येलो का बैठ जाएगा, रेड का भी हो सकता है, ऑरेंज का भी हो सकता है, तो ये आपका सही है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, B and C. I hope guys ये आपको समझ में आएगा। इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो आपको याद है क्यूमीन प्रोसेस होनी चाहिए याद, क्योंकि अगर क्यूमीन प्रोसेस ही नहीं पता आपको तो ये सारा रिएक्शन बेकार था। इसमें आपने F E C L three भी सीखा होगा, right. The following ether when treated with H I produces. अब इस केस में जो अगेन वो लोन पेयर है वो अटैक करेगा पॉजिटिव चार्ज पर और यहाँ पर एच आई एन हो जाएगा, राइट, पॉजिटिव। नाउ इस केस में अब क्या होगा, ये जो बॉन्ड है ये ब्रेक हो सकता है या ये बॉन्ड ब्रेक हो सकता है। अब इसमें कौन सा यूज होगा? सो, अगर ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो आपके ये दो कंपाउंड बन सकते हैं, लेकिन और अगर ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो आपके ये दो कंपाउंड बन सकते हैं, राइट। ओ एच इधर आ जाएगा। लेकिन गाइज अब इस केस में अगर आप देखें ये अनस्टेबल है पॉजिटिव चार्ज, तो ये अवॉइड करिए और ये वाला इससे आगे प्रोसीड करिए, राइट गाइज। सो अब एच नेगेटिव आई है, अब इसमें क्या होगा, जो ये तो अल्कोहल बन गया, अब ये एच आई है, आई नेगेटिव इसके साथ अटैक करेगा और यहाँ पे आपका कुछ इस टाइप से कंपाउंड बना देगा, राइट गाइज। I hope आपको समझ में आएगा। तो आपके जो दो कंपाउंड बने वो क्या बने, एक तो डी एंड ए।
राइट। सो आई, ये तो आसान था गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The products of reaction of alcoholic silver nitrite with ethyl bromide are. देखिए गाइस, अल्कोहलिक सिल्वर ये पूछा क्या है, देखिए C H three C H two B R की इथाइल ब्रोमाइड की रिएक्शन कराई है ए जी एन ओ टू। देखिए गाइस, ये सिल्वर नाइट्राइट है, राइट। तो A G N O two alcoholic के साथ रिएक्शन कराई। अब इसमें जो दो, आ, बेसिकली प्रोडक्ट बनेंगे वो पूछेंगे। इसके लिए अब देखिए गाइस, ए जी एन ओ टू क्या है, एक एम्बीडेंट न्यूक्लियोफाइल है की तरह बिहेव करता है। एम्बीडेंट न्यूक्लियोफाइल मतलब इसमें दो पोजीशन ऐसी होती हैं जो कि न्यूक्लियोफिलिक होती हैं, राइट। इस पे मैंने एक वीडियो बनाई है, वो देखिएगा। सो, अब इसमें देखिए ए जी एन ओ टू का कुछ स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होगा, राइट। अब ये बॉन्ड एक बेसिकली कोवेलेंट बॉन्ड होता है, लेकिन इसमें ये डोनर साइट भी होती है, राइट। सो इस पे फिलहाल मैं नेगेटिव चार्ज मान के चल रहा हूँ। सो, इसमें जो दो साइड डोनर साइट है, एक तो ये ऑक्सीजन और एक ये नाइट्रोजन, राइट। तो इस नाइट्रोजन में जो लोन पेयर है वो ये डोनर है, तो कभी ये इससे भी अटैक कर सकता है या कभी इस ओ से भी अटैक कर सकता है। सपोज मैं इस नाइट्रोजन से अटैक कराता हूं, राइट, ये एस एन टू रिएक्शन देगा और ब्रेक कर देगा, तो इस केस में C H three C H two N के साथ बॉन्ड बन जाएगा, right, N double bond O और यहाँ पे ओ, ओ नेगेटिव यानी एन ओ टू मान लूं उसे, C H three C H two N O two, right guys. So क्या हो गया, नाइट्रोइथेन। अब दूसरे केस में ये मेरा जो कंपाउंड है वो इस ओ से भी रिएक्शन कर सकता है, तो इस केस में ये क्या करेगा, ये ओ इस पे अटैक करेगा एंड अगेन ये बॉन्ड ब्रेक हो सकता है। गाइस नॉर्मली ये क्या होता है, ये कोवेलेंट बॉन्ड ज्यादा होता है, राइट। तो यहाँ पे लोन पेयर है, ये भी अटैक मान सकते हैं, तो लेकिन ये क्या है, ये अटैकिंग साइड इसमें यही है, राइट। सो अब ये अटैक करेगा, ये निकल जाएगा, तो C H three C H two O N O, ये इस टाइप का कंपाउंड बन जाएगा। या आप बोलूँ तो C H three C H two O N O, right. ये हो गया आपका नाइट्रोइथेन, ये हो गया आपका ethyl nitrite, N I T R I T E. So जो दो कंपाउंड आपके जो प्रोडक्ट बने हैं वो कौन-कौन से हो गए आपके, एक तो ये इथाइल नाइट्राइट और दूसरा नाइट्रोइथेन। सो आपके सी एंड ई आपका करेक्ट आंसर हो गया, राइट। सो ये एसेंशियल रीजनिंग का टाइप क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है, देखिए statement 1, solubility of an alcohol in water decreases with increase in molecular weight. अब देखिए गाइस, आर ओ एच मेरा अल्कोहल है, अब इसमें दो पार्ट हैं, ये एक तो आर ये वाला और एक ये OH वाला पार्ट। ये जो आर वाला है पार्ट बेसिकली हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है, यानी वाटर के साथ इसका कोई ज़्यादा रिएक्शन नहीं या दूर भागता है। लेकिन जो ये OH है ये हाइड्रोफिलिक पार्ट होता है, या जिसे बोलूं कि वाटर लविंग होते हैं। वो क्यों होता है? बिकॉज ये जो पार्ट है वो यही वो पार्ट है जो कि हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, राइट। सो इस हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से ये वाटर लविंग है, राइट। लेकिन अब इसमें एक केस रहता है गाइस, जब तक मेरे इस ROH में जो नंबर ऑफ कार्बन्स हैं, राइट, वो लेस देन या इक्वल्स टू फोर कार्बन्स हैं, राइट, लेस देन या इक्वल्स टू फोर कार्बन्स हैं, तो जो मेरा इसका सोल्यूबिलिटी है वो अच्छी रहती है, हाई सोल्यूबिलिटी रहती है, यानी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की क्वांटिटी ज़्यादा अच्छी रहेगी। लेकिन जैसे ही ये N greater than four carbons हो जाता है, यानी मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है, तो जो इसकी सोल्यूबिलिटी है या इस हाइड्रोजन बॉन्ड बनने की कैपेसिटी वो डिक्रीज हो जाती है और सोल्यूबिलिटी भी डिक्रीज हो जाती है। सो, पहला जो मेरा ऑप्शन है कि solubility of an alcohol in water decreases with increase in molecular weight, ये करेक्ट है। Now the relative proportion of the hydrocarbon part in alcohols increases with increasing molecular weight which permits enhanced hydrogen bonding with water. गलत, मैंने आपको बताया कि जैसे से जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनने की कैपेसिटी डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि बल्कीनेस बढ़ती जाएगी और राइट, बल्कीनेस बढ़ने की वजह से OH इसका जो बॉन्ड है वो थोड़ा वीकर होता जाता है सिर्फ वेट की वजह से। सो ये गलत है ऑप्शन आपका, राइट। सो आपका जो इसमें सी हो जाएगा कि वन इज करेक्ट and statement two is incorrect. और जो मैंने आपको बताया गाइस वो थोड़ा याद रख लें आप, तो क्वेश्चन और भी बन सकते हैं इसमें कुछ भी, right. Ethanol vapour is passed over heated copper and the product is treated with aqueous NaOH. देखिए गाइस, ये छोटे-छोटे क्वेश्चन है और इसमें आपके जो नंबर ऑफ, अ, जो फाइनल, अ, कंपाउंड काफी आजकल जो क्वेश्चन बनते हैं उसमें काफी कुछ यूज हो सकता है। कॉपर के साथ हीट होगा, मैंने आपको बता चुका हूं कि ROH जब भी Cu हीट के साथ होगा तो आर सी एच ओ यानी एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा कुल मिला के। आर अपने bal-, number of carbon balance out कर लीजिएगा, राइट। सो K M N O four ये K two C R two seven होता तो यहाँ पे एसिड्स में कन्वर्ट हो जाता, राइट। तो इसकी यही फायदा है। तो ये क्या होगा, C H two C A O H, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा सी एच थ्री। अब देखिए ये ऐसा है C H three C H two right O H, अब ये कन्वर्ट हो जाएगा C double bond O H में। कैसे? ये जो एच है ये ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट, और ये वाटर निकल जाएगा, एक कार्बन पर दो ओ एच अनस्टेबल होता है डबल बॉन्ड बन जाएगा। ये मैं बता चुका हूँ गाइस आपको बहुत बार।
और जब ये ट्रीटेड विद एक्वस NaOH के साथ रिएक्शन करता है तो इसमें देखिए क्या होगा। ये मेरा कार्बोनिल कंपाउंड है, एक्वस NaOH के साथ रिएक्शन हो रही है, तो कैनिज़ारो रिएक्शन या फिर एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन कुछ भी हो सकती है। अल्फा एच इसमें प्रेजेंट है तो यानी एल्डिहाइड ये एल्डोल कंडेंसेशन होगी। सो जो भी एल डी एल्डोल कंडेंसेशन होगा वो कैसे होगा, ये C H three C double O C H O ये हो गया, राइट। सो सिमिलरली एक यहाँ पे हो जाएगा, suppose C double bond O H और C H three, right. Trick है इसकी गाइज, ये सी एच दो एच में ऐसे ले लेता हूँ और वाटर निकल जाएगा इसका, राइट। सो ये क्या हो जाएगा, C H double bond C H C H three और यहाँ पे C H O, right guys. So ये जो आपका है ये फाइनल आंसर हो गया। आई होप गाइज आपको समझ में आएगा, बहुत आसान है, एल डी एल्डोल कंडेंसेशन सबको आती होगी। नाउ इस क्वेश्चन में गाइज ये रिएक्शंस दी गई और एक्स एंड वाई बताना है। अब देखिए गाइज, पहले उसमें जो ऑप्शन में दिया गया है ओ एच है, एच है, तो मैं सबसे पहले अटैक करा देता हूँ इसमें, तो मेरा कुछ यहाँ पे ओ एच टू आ जाएगा, ये पॉजिटिव चार्ज, ये जब बॉन्ड टूट जाएगा, गुड लिविंग ग्रुप है, तो ये कुछ इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा, राइट गाइज, यहाँ पे, और ये पॉजिटिव चार्ज इस पे आ जाएगा। नाउ ये या तो यहाँ पे मिथाइल शिफ्ट हो सकता है, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे हो सकता है, लेकिन सबसे बेस्ट जो सूटेड इसमें है रिंग एक्सपेंशन, राइट, क्योंकि फाइव डिग्री है और सिक्स डिग्री हो जाएगी रिंग एक्सपेंशन होने के बाद, तो वो मैं ज़्यादा प्रीफर करूंगा इसमें रिंग एक्सपेंशन में। तो रिंग एक्सपेंशन को कैसे होगा कि जैसे सपोज ये वाला जो बॉन्ड है मैं ब्रेक करके इधर ले आता हूँ, पॉजिटिव चार्ज इस वाले कार्बन पे आ जाएगा, तो ये कुछ इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा, कुछ ऐसे देखिए, राइट। आप I hope ऐसे ही करते होंगे। मैं सपोज इसको ऐसे अगर सही तरह से बना दे कुछ ऐसे हो जाएगा, ये करके देखिएगा गाइज, आपको समझ में आ जाएगा, कोई ऐसा टफ नहीं है। रिंग एक्सपेंशन इस तरह से होगा। नाउ अब रिंग एक्सपेंशन होगा, ये एच है, अब क्योंकि ये हीट हो रहा था, सिर्फ इस हीट होने की वजह से इसका इस महत्ता ये है कि जो एच है, राइट, ये निकल जाएगा और जो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे ये आ जाएगा, बी ई टू एलिमिनेशन बोल सकते हैं इसको, राइट, या बीटा एलिमिनेशन बोल सकते हैं। और यहाँ पर ये एक एल्कीन बन गया, राइट। अब ये हो गया आपका एक्स। इस एक्स को कह रहे हैं कि ओजोनोलिसिस कराया है, राइट, ओजोनोलिसिस कराया है इसका एक्स का। अब ओजोनोलिसिस होने के बाद ये बॉन्ड ब्रेक होगा, बॉन्ड ब्रेक होने के बाद ये ओ, ओ यहाँ जुड़ जाएंगे। तो कुल मिला के देखिए मैं सिंपल सा बना रहा हूँ, ऐसे बन जाएगा। ये कार्बन के साथ दो डबल बॉन्ड हो जाएंगे और इस कार्बन के साथ दो डबल बॉन्ड हो जाएंगे, एच पहले बैलेंस आउट कर देता हूँ। तो ये जो आपका बन गया ये हो गया वाई। इसके बाद अगेन NaOH के साथ यूज हो रही है। अब देखिए NaOH use हो रही है तो अल्फा एच इसमें प्रेजेंट है सी एच थ्री, तो क्योंकि अल्फा एच इसमें प्रेजेंट है इसमें भी हैं, इधर भी हैं, राइट। तो ये एल्डोल कंडेंसेशन हो जाएगी। अब देखिए गाइस, इसमें यूज करेंगे या इसमें यूज करेंगे, इसमें अगर आप यूज करते हैं तो अगर बना के देखेंगे तो रिंग थोड़ी कम स्टेबल हो जाएगी, I guess seven member ring हो जाएगी। अब देखिएगा बना के, ये वाला जो है ये ज़्यादा स्टेबल है, ये वाले एच यूज होंगे, ये एच और ये ओ बन निकल जाएगा और फाइनल जो आपका कंपाउंड है वो कुछ इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए ऐसे बना के देखिएगा इस बहुत आसान है, राइट। तो ये आपका फाइनल आंसर है, राइट। सो बेसिकली ये और ये होगा तो इसके बीच में ये बॉन्ड बन जाएगा, ये single bond, right. So next question देखते हैं। Cyclobutyl bromide on treatment with magnesium in dry ether forms an organometallic compound A. The organometallic reacts with ethanol to give an alcohol B after mild acidification. ठीक है, और ये पूरा prolonged treatment of alcohol B with an equivalent amount of HBr gives 1 bromo 1 methyl cyclopentane C. Write the structures of A, B, C, right? A, B and explain how C is obtained from B. Now देखिए गाइस, साइक्लोब्यूटाइल ब्रोमाइड कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका, राइट। जब ये मैग्नीशियम के साथ ड्राई ईथर में रिएक्शन हो रही है तो we know Grignard reagent बनेगा, क्योंकि आर एक्स जब भी एम जी ड्राई ईथर के साथ रिएक्शन होती है तो आर एम जी एक्स बनाता है, जिसमें आर नेगेटिव ये एक्टिव स्पीसी है, राइट। सो इसका मतलब जो ये मेरा रिएक्ट कंपाउंड है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, negative M G B R, Grignard reagent हो गया। ये हो गया आपका ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड ए। नाउ जब ये रिएक्शन हो करता है ethanal C H three C H O के साथ तो एक एल्कोहल बनाता है। वी नो कि ये एक न्यूक्लियोफिलिक कंपाउंड, अ, स्पीसी है कार्बन एन, तो इस सी पे अटैक करके ये बॉन्ड ओपन कर देंगे, तो इसमें ये बना। नाउ आफ्टर जो माइल्ड एसिडिफिकेशन इसमें क्या हुआ, एल्कोहल में कन्वर्ट हो गया, तो ये नेगेटिव क्या हो गया, एच में बन जाएगा, राइट। ठीक है, तो ये जो आपका हो गया बी हो गया एल्कोहल। अब क्या हुआ, इसका जो रिएक्शन कराई है equivalent amount of H B R, H B R के साथ रिएक्शन कराई, तो अगेन क्या होगा, जो ये एच बी आर में प्रोटोन एसिडिक जो मेन एक्टिविटी स्पीसी है तो ये इस पे अटैक करेगी, राइट। ये इस पे अटैक करके ये कुछ ऐसे बना देगा और ये जो लिविंग ग्रुप है अच्छा एच टू ओ ये निकल जाएगा। सो कुल मिला के आपका जो कंपाउंड है वो कुछ इस तरह का बन जाएगा, सी एच पे पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पर सी एच थ्री। अब देखिए गाइज अब क्या होगा, इसमें रिंग एक्सपेंशन होगा। अब जाओ कि देखिए फोर्थ ऑप्शन है, यहाँ पे एच है एक, एच शिफ्ट होके बाद यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, लेकिन जब भी कभी रिंग एक्सपेंशन होने की पॉसिबिलिटी है तो रिंग एक्सपेंशन हमेशा होगा।
फोर से फाइव में या फाइव से सिक्स में सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी इन्हीं में रहती है, राइट। सो ये क्या होगा, रिंग एक्सपेंशन होगा, ये इधर आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज इधर आ जाएगा, राइट गाइज। सो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा कि ये यूँ, और मैं इसको ठीक से लिख दूं, ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, राइट, पॉजिटिव यहाँ। अगेन गाइज ये जो H है फिर से शिफ्ट हो सकता है, हाइड्राइड शिफ्ट, और जो मेरा पॉजिटिव चार्ज है यहाँ पे सेकेंडरी था तो इधर टर्शरी में कन्वर्ट हो सकता है, ये टर्शरी हो गया, राइट गाइज। सो फाइनली क्या होगा, क्योंकि एच बी आर के साथ रिएक्शन की थी, बी आर नेगेटिव है, बी आर नेगेटिव इस पर अटैक करेगा। देखिए एच बी आर की स्टैंडर्ड रिएक्शन होती है, तो मैं यहाँ पे क्या बना देता हूँ, यहाँ पे कुछ इस तरह से बन जाएगा, देखिए बी आर, राइट, और ये जो आपका है सी, और बी से सी कैसे बना आपको दिख गया, एच बी आर के साथ पहले अटैक किया, लिविंग ग्रुप निकला, रिंग एक्सपेंशन हुआ, फिर हाइड्राइड शिफ्ट हुआ, फिर बी आर ने अटैक कर दिया। सिंपल रिंग जो, जो स्टैंडर्ड मैकेनिज्म होती है, जो हम स्टैंडर्ड सीखते हैं, वो ये बना। तो आपका ये फाइनल आंसर हो गया। आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा ये। इसमें देखिए guys, give reasons for the following in one और two sentences. Acid catalyzed dehydration of tertiary butanol is faster than that of N butanol. इसमें ये कहा गया है, सपोज आपका ये टर्शरी ब्यूटेनॉल है, मैं सी नहीं लिख रहा हूँ गाइज, अब बैलेंस आउट कर लीजिएगा। तो ये जो एन ब्यूटेनॉल है, इससे इसका जो मैं जब एसिड कैटलाइज करूंगा reaction, suppose H two S O four के साथ रिएक्शन कर रहा हूँ, तो ऊपर वाला फास्ट होता है। अगेन गाइज वही सेम है कि सपोज एसिड कैटलाइज्ड जो मैं डिहाइड्रेशन कर रहा हूँ OH के थ्रू होगा और यहाँ पर कार्बोकेटायंस बनेंगे। सिमिलरली यहाँ पे OH के साथ होगा और कार्बोकेटायन इधर बन जाएंगे। यहाँ पे देखेंगे तो टर्शरी कार्बोकेटायन बन रहा है और इधर प्राइमरी कार्बोकेटायन बन रहा है। नाउ बिकॉज ये एस एन वन मैकेनिज्म है, सो टर्शरी कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है प्राइमरी से, जिसकी ज़्यादा स्टेबिलिटी मैंने आपको गाइज याद है पहले क्वेश्चन में ये बताया था, तो जितना ज़्यादा स्टेबल ग्राफ उतना नीचे आ जाएगा, उतनी ही रिएक्शन फास्ट हो जाती है। सो यही रीज़न है इसका। ओके, सो इस क्वेश्चन को देखिए, two two dimethyl oxirane can be cleaved by acid. Now oxirane पे गाइज मैंने एक वीडियो बनाई है, आ, वैसे तो बहुत टॉपिक्स पे बना चुका जिस पे मैंने अभी बताया नहीं, तो आप उस पर देख ले गाइज, मैं उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा धीरे धीरे, राइट। सो इन्होंने कहा टू टू डाई मिथाइल ऑक्सीरेन है, उसका नोमेनक्लेचर ऐसे है, उसमें मैंने नोमेनक्लेचर भी बताया हुआ आपको, तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा अगर इनकेस नहीं आता आपको तो। तो टू टू डाई मिथाइल ऑक्सीरेन है ये, राइट। अब इसमें क्या है, इसका एसिड से क्लीव करना है, तो मैकेनिज्म लिखनी है सिंपल गाइज, अगेन वही है, कुछ नहीं है, साइक्लिक ईथर्स होते हैं। आपको मैं और बता दूं तो अगर आपको ऑक्सीरेन में दिक्कत हो रही है तो साइक्लिक ईथर्स है, और जिसमें तीन ये वाली जो रिंग होती है ना उसको प्रॉपरली ऑक्सीरेन्स बोल देते हैं।
सो, अब क्या होगा, ये जो लोन पेयर है अगेन अटैक करता है और जो ये O है ओ एच पॉजिटिव, राइट, इस तरह बन जाएगा। अगेन अब इनमें से देखिए दो बॉन्ड ब्रेक हो सकते हैं। कैसे, या तो ये बॉन्ड ब्रेक हो जाए या ये बॉन्ड ब्रेक हो जाए। अगर ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो इसमें कुछ इस तरह से यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और ये ओ एच, राइट। और अगर ये बॉन्ड, ये बॉन्ड ब्रेक होता है तो इसमें कुछ यहाँ पर ओ एच आ जाएगा, ध्यान से देखिएगा गाइस, और ये, ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो इधर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, राइट। नाउ अगर आप इसमें ध्यान से देखें तो ये जो फर्स्ट हैंड बना है, हालांकि इसमें अगर मैं एक, अ, जो मिथाइल शिफ्ट कर, इसमें जो ये है प्राइमरी कार्बोकेटायन बन रहा है और ये बेसिकली क्या बन रहा है, टर्शियरी कार्बोकेटायन बन रहा है। नाउ इसमें जो मैं कहना चाह रहा था अभी कि अगर इसमें एक मिथाइल शिफ्ट भी हो जाता है और पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आ जाए, राइट, तो ये टर्शियरी कार्बोकेटायन होने में एक एक्स्ट्रा स्टेप ले रहा है। तो कंपैरेटिवली फिलहाल इन दोनों, दोनों कार्बोकेटायंस में ये ज़्यादा स्टेबल है, तो ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा। समझ गए आप गाइस, ये वाला बॉन्ड क्यों ब्रेक होगा, राइट। नाउ अब इसमें क्या होता है गाइस, अब देखिए इसमें आपको एक ध्यान देना है, जब भी इस तरह का दिया होता है ना, तो अब क्या होगा, ये एच टू ओ के साथ रिएक्शन होगा। इसमें नहीं दिया गया एसिड, जो बाई एसिड है, या सपोज अगर एच सी एल दिया होता तो यहाँ पर आप सी एल अटैक कर दें तो यहाँ पे सी एल जुड़ जाएगा। मैं भी वाटर मान के चल रहा हूँ तो यहाँ पे एच टू ओ से अटैक कर दे, एच सी एल होगा तो एच सी एल से अटैक कर दे। अगर एन एच टू होता, एन एच थ्री अमोनिया से रिएक्शन कर रहा हूँ तो यहाँ एन एच टू जुड़ जाता, सेम है, राइट। तो आप कुछ भी जोड़ दें आपका सेम प्रोडक्ट बन जाएगा, राइट गाइज। आई होप आपको समझ में आएगा। मेन तो इसमें यही कहा था, अगर ओ एच टू है तो यहाँ ओ एच, एच सी एल है तो यहाँ C L, N H three है तो यहाँ N H two, right. सो ये आपकी मैकेनिज्म हुई। A compound D C eight H eight है गाइज ये O upon treatment with alkaline solution of iodine gives a yellow precipitate. The filtrate on acidification gives a white solid E, ये right. Write the structures of D E and explain formation of E. Now देखिए एक का है जो डी है हमारा कंपाउंड सी एट एच एट ओ, ये upon reaction with I two and K O H, iodine with है ना एल्कलाइन सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन है, ये येलो पीपीटी दे रहा है। और जब ये, ये जो कंपाउंड बना आपका फिल्ट्रेट, इसको जब मैं रिएक्शन एसिडिफिकेशन करा रहा हूँ इसका सपोज, तो ये एक जो ई कंपाउंड दे रहा है वो है C seven H six O two और ये वाइट है, वाइट सॉलिड। नाउ गाइज अगर ये आप ये देखें आई टू के ओ एच या आई टू एन ए ओ एच, ये मेरी हेलोफॉर्म की रिएक्शन होती है, राइट। अब क्योंकि आई टू है तो ये आयोडो, आयोडोफॉर्म, अगर सी एल टू होती तो क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन हो जाती। तो इस आयोडोफॉर्म और क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन क्या है, ये टेस्ट है बेसिकली। अब टेस्ट है क्या, अब देखिए अगर मेरी जो कंपाउंड है उसमें इस तरह की अटैचमेंट है, इस तरह का या फिर इस तरह का। मतलब देखिए ये अगर टेस्ट पॉजिटिव दे रहा है यानी येलो प्रेसिपिटेट दे रहा है तो इसका मतलब ये जो डी है इसमें या तो मेरा इस टाइप का कंपाउंड होना चाहिए, ये रिंग, ये अटैचमेंट जरूर होना चाहिए, यहाँ पे आर कुछ भी जोड़ते रहो, ये बस अलग होना चाहिए। सिमिलरली इसमें एक ऐसा अलग होना चाहिए, इस सी एच के साथ एक ओ एच और एक सी एच थ्री जुड़ा होना चाहिए, बाद में इस सी एच के साथ कुछ भी जुड़ा हो, राइट। तो यहाँ पे ये होना चाहिए। समझ में आया गाइस आपको? इसका मतलब ये जो कंपाउंड है सी एट एच एट ओ, ये या ये होना चाहिए। सो गाइज अगर मैं इस पहले वाले कंपाउंड को लूँ, देखिए गाइज अब इसमें आइसोमेरिज्म आप बनाते रहेंगे, आपको इसमें थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। अब देखिए क्या है, अगर मैं पहले वाले को मान लूँ इसमें फिलहाल, अब मुझे अगर ये बैलेंस आउट हो गया तो मेरा इस टाइप का कंपाउंड हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैं पहले वाले को लेके चलता हूँ। अब क्या होगा, सी, सी एट एच एट और ओ में मैंने सी टू है और इसमें एच थ्री है और ओ एक है, ये माइनस कर दूं तो क्या होगा, सी सिक्स एच फाइव ये बचा। अब ये अगर सी सिक्स एच फाइव आपने देखा तो देखते आपको ये रिंग याद आनी चाहिए, राइट। समझ में आ गया आपको, ये रिंग नजर आना चाहिए। तो एक C H three C double bond O मैं यहाँ पे ये रिंग जोड़ दूंगा तो मेरा ये कंपाउंड हो रहा है, बन रहा है। लेकिन अगर आप उस केस में आप देखेंगे तो उस केस में नहीं बनेगा, राइट। नाउ अब ये तो मेरा हो गया डी, इसका रिएक्शन हुई येलो पीपीटी बनी में कन्वर्ट हुई होगी। अब येलो पीपीटी में कैसे कन्वर्ट होगी, आपको आई गैस आई हेलोफॉर्म की रिएक्शन आती होगी। तो जो रिएक्शन होगी इसकी, इसी ट्रिक है कि जो ये वाला जो कंपाउंड है ये बॉन्ड ब्रेक कर दें आप। इसकी ट्रिक की वीडियो मैं बनाऊंगा अभी, बता दूंगा आपको। देखिए क्या होगा, इसकी ट्रिक क्या है, ये बॉन्ड ब्रेक कर दें, इस वाले का तो हेलोजन बना दें, जो ये येलो है वो ये है कि जो सी एच थ्री है इस वाले का तो आपने हेलोजन बना दिया, ये सॉरी जो हेलोफॉर्म बना दिया, यानी सी एच आई थ्री, इस वाले का हेलो, हेलो, हेलोफॉर्म बना दिया, और इस वाले का आप एसिडिक सॉल्ट बना दें। कैसे, ये वाला जो बॉन्ड है राइट, और इधर सी डबल बॉन्ड ओ है और ओ नेगेटिव मान लेता हूं मैं। ये ट्रिक है, डायरेक्ट आप वैसे रिएक्शन आप डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हमेशा क्या करें, जब भी ऐसा हो ना कंपाउंड, आपको क्या करना है, हमेशा ऐसे ब्रेक करना है। सिमिलरली अगर C H three C H O H वाला ये कुछ रिएक्शन होती ना, तो इसमें क्या करें, ये वाला बॉन्ड ब्रेक कर दें, राइट, सी एच के बगैर जो फिक्स है, तो यानी ये हेलोफॉर्म बना देगा सी एच सी एल थ्री या सी एच आई थ्री, और जो ये है एसिडिक सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। आई होप समझ पा रहे होंगे आप, राइट। तो ये मेरा इसमें कन्वर्ट हो गया C H three C H I three, और ये क्या हो गया आपका येलो पीपीटी, राइट। नाउ अब मुझसे इससे कहा है कि जो ये इसकी रिएक्शन हो रही है इसको एसिडिफाई करा दिया मैंने। अब इसको एसिडिफाई करा दिया तो देखिए गाइस एच आयन है, एच आयन इसमें एक ही सॉल्ट है, तो ये क्या बन जाएगा, बेंजोइक एसिड, नेगेटिव एच यहाँ जुड़ जाएगा, राइट। थोड़ा सा गंदी राइटिंग होगी गाइस, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। ये ओ एच, राइट गाइस, समझ में आपको। तो ये इसमें कन्वर्ट हो गया।
राइट। सो बेंजोइक एसिड और यहाँ पे आपका आयोडोफॉर्म, ठीक है। तो ये आपका ई हो गया व्हाइट सॉलिड, ये व्हाइट कलर का है, राइट। तो आई होप गाइज आपको ये समझ में आ गया होगा। बेसिकली इसमें जो मैं समझाना चाहता हूँ ये है, एक तो हेलोफॉर्म की रिएक्शन और दूसरा आपको ये पता होना चाहिए, इसके ट्रिक डायरेक्ट पता होना चाहिए गाइज आपको मैकेनिज्म कैसे कब तक यूज करेंगे थोड़ा सा, राइट। तो ये ब्रेक करो, हेलोफॉर्म बनाओ, इसका एसिड बनाओ, डायरेक्ट करो, okay. So 3,3-dimethyl butane 2-ol loses a molecule of water in the presence of concentrated sulfuric acid, पता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट है बहुत ही अच्छा, to give tetramethyl ethylene as a major project, suggest a suitable mechanism. अब देखिए गाइज ये है कि थ्री थ्री डाई मिथाइल। अब मैं देखिए गाइज सी सी फिलहाल अभी यूज नहीं कर रहा हूँ, जब मुझे ज़रूरत होगी तो मैं यूज़ कर लूँगा। वो आपको सपोज समझ में आ ही रहा होगा। एच टू एस ओ फोर का जो मेन है वो एच आई एन है, वो अटैक करेगा तो यहाँ पर ओ एच टू निकल के पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, राइट। नाउ इस केस में अब क्या होगा, ये सेकेंडरी है तो यहाँ पे एक मिथाइल शिफ्ट हो जाएगा, राइट, और यहाँ पर कार्बोकेटाइन इधर बन जाएगा। इधर आते ही जो सेकेंडरी कार्बोकेटाइन था वो इधर टर्शरी कार्बोकेटाइन में कन्वर्ट हो गया, राइट गाइज। नाउ क्योंकि इसमें जो कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड था, अब इसमें क्या होगा, एच आयन जो इधर वाला है, एच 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 थे ना इधर, तो ये क्या हो जाएगा, ये बेसिकली हट जाएगा। ये जो देखिए क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये इधर आ जाएगा, ई टू एलिमिनेशन, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, C C double bond C and C, इस तरह का आपका कंपाउंड बन जाएगा। सॉरी गाइस, एक ये मिथाइल शिफ्ट हुआ था तो एक सी यहाँ जुड़ जाएगा, राइट। सो ये आपका जो कंपाउंड बन गया फाइनल। आई होप गाइज आपको समझ में आएगा, बहुत ही बेसिक था, 96 में पूछा गया था। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए guys, when tertiary butanol and N-butanol are separately treated with a few drops of dilute KMnO4, in one case only the purple case disappears, ठीक है, और ब्राउन पीपीटी फॉर्म होगा, कौन सा है वो। अब देखिए गाइज इसमें देखिए, अगर मैं टर्शरी ब्यूटेनॉल बनाता हूं तो C H three C C H three C H three O H E, और इधर C H three C H two C H two C O H, right, C H two, ये हो गया। नाउ होगा क्या, जब भी मैं के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करता हूं एल्कोहल से, वो डायरेक्टली एसिड में कन्वर्ट करने की कोशिश करेगा, बता चुका हूं, लेकिन उसके लिए ऑक्सीडाइजेबल एच होना चाहिए। देखिए होता क्या है, मैं नेक्स्ट पेज में बताता हूँ, हल्का सा एक आइडिया देता हूँ आपको। देखिए सी एच फोर है, जब मैं इसका ऑक्सीडेशन करूंगा इनमें से एक एच ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। अगेन फिर से जब मैं इसका ऑक्सीडेशन करता हूं फिर से एक एच ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। नाउ ये क्या है, एक कार्बन पर दो एच अनस्टेबल हैं तो वाटर निकल जाता है, और ये किस में रह जाता है, H C H double bond O, aldehyde में बन जाएगा या कीटोन में, depending on the case. Again फिर से जब मैं इसका ऑक्सीडेशन करता हूँ इस एच को फिर से ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है ये।
राइट। तो ये एसिड में कन्वर्ट हो गया। अगेन फिर से मैं और अंदर एक्सट्रीम कंडीशन इसको, अ, ऑक्सीडाइज करने की कोशिश करता हूँ, तो ये जो एच है फाइनली ये भी OH में कन्वर्ट हो जाएगा, और एक OH पे, कार्बन पे अगेन दो OH तो वाटर निकल जाएगा, तो ये बेसिकली CO2 में बन गया, CO2 कन्वर्ट में हो गया, पता है आपको। सो, इसीलिए अगर इसमें H है तभी ये कन्वर्ट होगा ना, इस C से डायरेक्टली कोई अटैच ही नहीं है H, तो कहाँ से कुछ होगा, तो इसमें बेसिकली कोई भी ऑक्सीडेशन नहीं होगा, नो ऑक्सीडेशन हैपेंस हियर। लेकिन इधर भैया ये H है, दो H हैं, दोनों H को OH OH में कन्वर्ट कर दें, H2 बना दें और ये डायरेक्ट C डबल O H में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। सो इधर तो रिएक्शन होगी, पर्पल कलर डिसअपियर्स, ये पॉजिटिव रिएक्शन दे रहा है, ये कोई रिएक्शन नहीं देता, राइट। सो ये आपका आंसर है ये वाला। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए गाइस, कंपाउंड एक्स है कोई मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जिसका सी फाइव एच एट ओ है, right, C five H eight O. अब वो क्या कह रहे हैं, does not react appreciably with Lucas reagent and room temperature. Now Lucas reagent के साथ अच्छी तरह से रिएक्शन नहीं कर पा रहा है, नो एप्रिशिएबल रिएक्शन, यानी रिएक्शन तो हो रही है, आप ध्यान रख दीजिएगा इस बात वर्ड्स पे, रिएक्शन तो हो रही है लेकिन अच्छी तरह नहीं हो रही है, राइट। इसका मतलब रिएक्शन हो रही है तो यानी अल्कोहल की रिएक्शन है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मेरा ये है तो प्राइमरी अल्कोहल हो सकता है, रूम टेम्परेचर पे कोई अच्छी रिएक्शन नहीं हो रही है, OH तो है ही, OH तो इसमें होना ही चाहिए। अब क्या है कि but gives a PPT with ammoniacal silver nitrate. अब अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन क्या होता है, टोलेंस रिएजेंट, इसके साथ पीपीटी दे रहा है, समझ रहे हैं आप, यानी सिल्वर जो मिरर बनता है सिल्वर कलर का पीपीटी बन रहा है। तो इसका मतलब क्या हो सकता है, या तो इस ग्रुप में एल्डिहाइड है, राइट, रिएक्शन दे रहा है, एल्डिहाइड भी हो सकता है, या फिर, अ, दूसरे तरह के कंपाउंड जैसे trip, अ, C triple bond C H, इस टाइप के कंपाउंड हो सकता है, राइट। आप मैंने टोलेंस रिएजेंट पे बनाई हुई है वीडियो देखेंगे ही, इस टाइप के कुछ कंपाउंड हो सकते हैं। अब क्या है कि जो M E axis of M E M G, M E M G B R के साथ ये सी एच फोर बना रहा है, तो यानी एम ई यानी C H three negative M G B R के साथ ये सी एच फोर बना रहा है, यानी इसमें क्या है, इस कंपाउंड में मेरा देखिए ये, ये जो मैं बता रहा हूँ ना ओ एच है, ये है या ये है, ये इसकी बात कर रहा हूँ मैं, तो ये इसमें एक एसिडिक एच है, एक एसिडिक एच है, तो जैसे, अ, C triple bond C H है, अगर मैं सी एच थ्री नेगेटिव से रिएक्शन कराता हूँ तो ये ले लेगा, तो यहाँ पर सी एच फोर बना देगा, ये कन्वर्ट हो गया, राइट। तो इसका मतलब ये तो मेरा कंफर्म हो रहा है कि ये हो सकता है मेरा इसमें। Okay guys, treatment of X with H two in presence of P T catalyst, यानी हाइड्रोजिनेशन कर रहा हूं मैं, फॉलोड इस एच टू पी टी के साथ हाइड्रोजिनेशन और एच आई के साथ इसकी एक्सिस रिएक्शन करा रहा हूं, तो इसमें मेरा एन पेंटेन बन रहा है, इस टाइप का कंपाउंड। और मुझे क्या कहे, एक्स का स्ट्रक्चर बताना है। अब देखिए गाइस, इस सारी रिएक्शन को मैं इन्वॉल्व कर लूँ। अब देखिए सबसे पहले तो जो ये इसका हाइड्रोजिनेशन किया और एच I के साथ रिएक्शन कराई, तो इसके से तो ये पता लग गया कि फिलहाल ये पाँच कार्बन है। पहले मैं देखूँ नो एप्रिसिएबल रिएक्शन तो यानी प्राइमरी OH, तो सपोज मैं एक प्राइमरी OH मान के चल लेता हूँ। ओके गाइस, प्राइमरी OH मान लिया। नाउ इसमें कह रहा है कि एक एसिडिक H प्रेजेंट है, तो यानी, और ये मैंने कहा एसिडिक प्रेजेंट हो, इन दोनों कंबाइन मान के चलूं तो एसिडिक H तभी हो सकता है जब इसमें ये हो। समझ में आएगा गाइस आपको, ये दोनों रिएक्शन भी कन्वर्ट इसमें आ गई। सो, अगर आप, आप इसको देखें, ये मेरा जो कंपाउंड है फाइनल कंपाउंड बन गया, राइट। अब इसको अगर आप देखें बैलेंस आउट करेंगे ना गाइस, तो इसका C five H eight O बन जाएगा। ओके, जैसे two two four two six seven and eight और C five H eight O हो गया, right guys. Arrange the following in increasing order of boiling point. So अगर इसमें देखें गाइज वन बाय वन देखें, ये एन ब्यूटेन है, इसमें देखिए ओ एच है, तो ओ एच में इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, जैसे आर ओ एच है तो दूसरे किसी आर ओ एच के साथ मिलकर ओ और एच के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है। इसमें कोई हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है, लेकिन अगर आप इसको देखें इसका डाइपोल है, डाइपोल मूवमेंट है, इसमें डाइपोल इंटरेक्शन होने की वजह से ये थोड़ा सा इसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, इंटर इससे कम होगा, लेकिन इससे I am F forces देखते हैं ना पहले गाइस हम, मैंने बताया था आपको, राइट। सो अगर मैं इसमें अभी अरेंज करूं, इन दोनों में कुछ नहीं है, सिंपल है वाले, तो इसका मतलब देखिए सबसे ज़्यादा तो मेरा अभी क्या बैठ रहा है, N butanol, because intermolecular hydrogen bonding, फिर डाइपोल मूवमेंट सबसे बताया था, I am F देखते हैं सबसे पहले, फिर मॉलिक्यूलर वेट और फिर शेप, एन ब्यूटेनॉल, फिर एन ब्यूटाइल क्लोराइड। अब इन दोनों इसमें देखिए, इसमें एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, वेट तो लगभग सेम है। अब शेप देखिएगा, अब देखिएगा इसमें शेप ऐसी है सिंपल, ये ज़्यादा जो शेप है ये अच्छी तरह से अरेंज हो सकती है, लेकिन ये क्या है थोड़ी सी डिस्टोर्ट टर्शरी है, तो थोड़ी अगर इसको मैं सर्कुलर शेप मान लूँ तो ये थोड़ा सा जो अटैच्ड होंगे आपस में ढंग से नहीं होंगे। ये ज़्यादा स्टेबल शेप होने की वजह से टाइटली बाउंडेड है, ये टाइटली बाउंडेड नहीं है, राइट। तो इसका बॉइलिंग पॉइंट थोड़ा ज़्यादा हो जाए कंपेरेटिवली इनके। आई होप गाइस समझ पा रहे होंगे आप। तो इसका मतलब एन ब्यूटेन, और सबसे कम जो इसमें, अ, जो बॉइलिंग पॉइंट है वो है मेरा आइसोब्यूटेन का, यानी इसका, राइट। तो ये मेरा ऑर्डर हो गया और ये मेरे रीजंस हो गए, right. So next question, now इस क्वेश्चन को दें गाइस, इथेनॉल है, ये मैंने आपको बताया था, ट्रिक है। तो C H three, C H two and O H की रिएक्शन हो रही है आई टू एन ओ एच के साथ। ये है आपकी बेसिकली आयोडोफॉर्म रिएक्शन। मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी C H three C double O ये लिंकेज हो आर, या फिर C H three C H O H ये लिंकेज हो, तो अगर इनमें किसी में या तो ये वाला बॉन्ड या फिर ये वाला हो तो ये आयोडोफॉर्म रिएक्शन दे सकते हैं। अब इसको, इसको कंपेयर करें तो इसमें जो आर है वो एच है, राइट, तो ये दे सकता है। अब मैंने ट्रिक क्या बताई थी, ये बॉन्ड ब्रेक करे इसका तो आयोडोफॉर्म बना दे, यानी सी एच आई थ्री, और इसका बना दे आप क्या एसिड, यानी एक कार्बन का एसिड है तो plus H C W negative, right. I hope समझ में आया होगा, बस इसमें यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Suggest reason for the large difference between the boiling points of butanol and butanal although they have almost the same solubility in water. अब देखिए गाइस, जो मेरा ब्यूटेनॉल है वो इस तरह का बन रहा है, राइट, और जो ब्यूटेनल है वो कुछ इस तरह से बनेगा, राइट। अब बॉइलिंग पॉइंट में क्या है, देखिए गाइस, मैंने आपको बताया था इंटरमोलर फोलिकुलर्स पहले देखते हैं, इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना रहा है दूसरे ब्यूटेनॉल के साथ, वो भी इंटरमोलिकुलर, ध्यान दीजिएगा इंटरमोलिकुलर। लेकिन इसमें क्या है, सिर्फ और सिर्फ डाइपोल मोमेंट है, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की जो प्रेफरेंस हम ज़्यादा होती है डाइपोल मोमेंट से, इसकी वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाता है, राइट, यही रीज़न है बस इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An alcohol A with when heated with concentrated H2SO4 gives an alkene B, right guys. So एक अल्कोहल है, यहीं पे लिख लेता हूँ साथ साथ में ए, जब मैं इसको हीट करता हूँ एच टू एस ओ फोर के साथ तो मुझे एल्कीन बनता है, ऑब्वियसली बनता ही होगा, ये तो पता ही है हमें। और when B is bubble through bromine water, B R two water के साथ, जो कि एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रहता है, और when the product obtain is dehalogenated with, अब देखिए गाइस क्या है कि, कि when B is bubble through bromine water कोई प्रोडक्ट बना, और जब ये प्रोडक्ट आपका डीहाइड्रो हेलोजिनेटेड किया, मतलब dehydro halogenated with excess of sodamide N A N H two, बहुत ही अच्छा, अ, बेस है ये, a new compound C is formed. अभी देखिए, देखते रहिए क्या बन रहा है। The compound C gives D when treatment with warm dilute H two S O four, right, ये डी बन रहा है। Okay guys, when treated with in presence of H G S O four, देखिए एच जी एस ओ फोर देखते मैं क्या मान लूंगा कि ये ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन रिएक्शन हो रही है। Now D can also be obtain either by oxidising A with K M N O four. अगर मैं इसको के एम एन ओ फोर से रिएक्शन कर दूं, राइट, तो मेरा डी फिर भी बन रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, एल्कोहल से ऑक्सीडेशन हो जाएगा के एम एन ओ फोर यानी एसिड हो सकता है। नाउ और form acetic acid through its calcium salt. अब देखिए क्या कह रहा है ये कि जब मैं कैल्शियम सॉल्ट एसिटिक एसिड के यानी C S three C double O negative, C S three C double O negative, C A two plus, heating of calcium salts, heating of calcium salts का बहुत ही स्टैंडर्ड एग्जाम्पल है, राइट। तो जब मैं इसके कैल्शियम सॉल्ट्स को हीट करता हूँ तब भी ये मेरा डी बनता है। तब इन्होंने ये कहा है कि अब मुझे क्या बताओ कि ए बी सी डी बता दो। सर देखिए बहुत ही मतलब इजी क्वेश्चन है, ये टफ लग रहा है। अब मुझे जैसे ही ये पता लग गया डी बन गया तो मुझे डी आसानी से पता लग जाएगा, क्यों जब भी मैं हीट करता हूँ कैल्शियम कार्बोनेट निकल जाएगा सी ए सी ओ थ्री। जैसे ही सी ए सी ओ थ्री निकल जाता है तो ये C H three C right double bond O C H three ये बन गया मेरा। तो जो मेरा डी कंपाउंड है वो ये बन गया, राइट गाइस, ये डी मेरा जो हो गया ये बन गया। अब एक बात देखिए, इसका ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन होके मैं इसे हटा देता हूँ अभी, इसकी अब यूज नहीं रही मुझे। अब एक बात देखिए, सी से बना डी, ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन, दो तरह की ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन होती है, तो एल्कीन पे या एल्काइन पे। जब मैं एल्कीन से ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करता हूं तो मेरा एल ओ एच जुड़ता है, एल्कोहल। जब मैं एल्काइन से ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करता हूं तो मेरा बेसिकली कीटोन बनता है आफ्टर टोटोमेरिज्म, राइट। टोटोमेरिज्म और हो जाता है, आई होप पता होगा आपको। और ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में वीडियो बनाई है गाइस, वैसे वो देखिएगा आप। सो, ये इसका मतलब क्योंकि कीटोन बन रहा है तो इसका मतलब जो मेरा सी में है तो यहाँ ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। समझ में आया गाइस आपको? सो, इसका जो ट्रिपल बॉन्ड है तो आप कैसे बनाएंगे, तीन कार्बन है, तीन कार्बन है तो मैं आसानी से लिबर्टी ले सकता हूँ, तीन सी है, किसी पे भी लगा दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। तो मेरा जो सी है वो मेरा ये बन गया सी एच थ्री एच, ये हो गया मेरा सी, आसानी से ले लिया गाइस। देखिए अब क्या हुआ, इसमें तीन कार्बन है, ठीक है। नाउ अब आप एक बात देखिए, इस ए से मैं के एम एन ओ फोर से डी, डी बना रहा था, ए को के एम एन ओ फोर से डी बना रहा था, डी ये है, तो अगर मैं ए क्या होगा, कौन सा अल्कोहल होगा, यहाँ पर ओ एच होना चाहिए। जब मैं तभी तो एक सी एच, एच को हटा के ओ एच लगूंगा तब सी डबल ओ बन जाएगा। आप कॉपी पे यूज करके देखिएगा गाइस इस तरह से। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो मेरा ये क्या हुआ, अल्कोहल था ना, तो किस टाइप का अल्कोहल हो गया, ये वाला सी एस, देखिए ये है, इसका मैं अल्कोहल यहाँ पे ओ एच हो जाएगा तो सी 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 ओ एच। तो ये वाला जो कंपाउंड बना ये आपका अल्कोहल बन गया। एच टू एस ओ फोर से जब हीट करेंगे तो C double bond C, C triple single bond C, ये एल्कीन बन जाएगा यहाँ पे। जब ब्रोमीन वाटर से आप इसको करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, सी सी सी, यहाँ पे दो बी आर जुड़ जाएंगे, राइट। और दो जब डिहाइड्रो हेलोजिनेशन करेंगे, एन ए एच टू बहुत स्ट्रॉन्ग बेस है, एन एच टू नेगेटिव, देखिए दो एच है, एक एच हटाएगा, ये यहाँ पे बॉन्ड होकर ये ब्रेक हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा इधर, C C double bond C C, एक बी आर रह जाएगा। अगेन फिर जब एन एच टू नेगेटिव फिर अटैक करेगा तो इस वाले एच को फिर से ले लेगा, ये बॉन्ड क्या करेगा, ये अटैक करे, एन ए एन एच टू है गाइस, इसीलिए डबल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड बन पा रहा है। अगर NaNO2 नहीं होता तो ये रिएक्शन सिर्फ एल्कीन पे ही स्टॉप हो जाती। तो सोडामाइड का एक यूज है यहाँ पे, समझे आप। तो ये जब बन रहा होगा तो यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, तो ट्रिपल बॉन्ड सी सी ये वाला बन गया। राइट गाइज, आई होप समझ में आए होंगे। ए बी सी डी हमने सब आइडेंटिफाई कर लिया। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था गाइज। सोडामाइड की प्रेफरेंस आपने समझ ली होगी, हमने क्यों यूज किया था यहाँ पे, राइट। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए गाइज, एक compound X containing C H and O, ठीक है, सी एच एंड ओ इसमें है। जब ये इज अनरिएक्टिव टुवर्ड सोडियम, यानी एन ए से जब रिएक्शन करते हैं तो कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। अब एक सोडियम गाइज जब भी रिएक्शन होगा बहुत ही अच्छा बेस की तरह बिहेव करता है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। मैंने इस पर वीडियो बनाई है, वो देखिएगा। तो इसका मतलब यहाँ पे कोई नो एसिडिक एच, जो मेरा एक्स है उसमें कोई एसिडिक एच नहीं है। It does not add with bromine. Now B R two है, ये ऐड नहीं होता इस पे, राइट। जैसे ये सी है, बी आर टू के साथ रिएक्शन करूंगा मैं इसमें, तो सी सी बी आर और बी आर, ये रिएक्शन नहीं हो रही, एडिशन नहीं हो रहा बी आर का, तो इसका मतलब इसमें डबल बॉन्ड भी नहीं है। It also does not react with Schiff's reagent. Now Schiff's reagent के साथ नहीं रिएक्शन हो रही, इसका मतलब ये एल्डिहाइड भी नहीं है, राइट गाइज। अब क्या है, on refluxing with excess of H I X yields, right, only one organic X, X yields, जो एक्स है only one organic product. Now ये जब मैं एच आई के साथ बनाता हूं तो यानी रिएक्शन कराता हूं, सिर्फ एक कंपाउंड बनता है, right. Y on hydrolysis yield एक न्यू कंपाउंड जेड। अब जब मैं इसका हाइड्रोलिसिस करता हूं जेड बनता है, which can be converted back into Y by reaction with red P plus I2. अब देखिए गाइस बहुत अच्छा है ये भी। The compound Z on oxidation with potassium permanganate gives a carboxylic acid. The equivalent weight of acid is 60. X Y Z बताने हैं। अब देखिए गाइस सबसे बेसिक बेसिक चलिए आप 60 इक्विवेलेंट वेट बता लिया। अगर मैं इसमें C S C C double O O H मान के चलूं, मैंने तुक्का मारा खुद से कि चलो मैं ठीक है एक एक मान के चलता हूँ जल्दी जल्दी। तो इसमें क्या है, अगर आप बैलेंस करेंगे तो ट्वेल्व इंटू टू दो कार्बन है प्लस चार हाइड्रोजन है, फोर इंटू वन प्लस सिक्सटीन दो इंटू, ये एटॉमिक मास वेट कैलकुलेट कर रहा हूँ गाइस में, तो इसमें सिक्सटी बैठ रहा है, यानी C S three C double O O H ये मेरा क्या हो गया, एसिड बन गया, राइट गाइज, ये एसिड बन गया। अब जेड क्या है, के एम एन ओ फोर से कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। अब देखिए अब क्या हो रहा है, नाउ अब सपोज ये कह रहा है कि ऑक्सीडेशन हुआ था। नाउ ये ऑक्सीडेशन गाइज एल्डिहाइड और एसिड का कैसे कैसे हो सकता है, ये जेड यहाँ पे C S three C double O H भी हो सकता है, ये जेड यहाँ पे C S three C H two O H भी हो सकता है। अब दो बात मान के चलिए गाइज, अब, अब रेड पी प्लस जब आई टू रिएक्शन होती है गाइज, मैंने आपको बताया था कि red P plus X two या P C L, P X, P X five, P X three, red P plus X two या S O C L two जब भी रिएक्शन होगी तो अगर मेरे रिएजेंट पे ओ एच है, जैसे इस केस में R C W H, O H को सिंपल आप एक्स से रिप्रेजेंट, रिप्लेस कर दें। कैसे, देखिए फॉर एग्जाम्पल अगर मेरा R C W O H है और मैं पी सी एल फाइव या red P plus C L two या ऐसे किसी reagent P C L three या S O C L two से रिएक्शन कराता हूँ तो ये जो ओ एच है सिंपल सी एल से रिप्लेस हो जाता है। ठीक है, आर ओ एच है तो ये आर सी एल हो जाएगा, एच टू ओ है तो ये एच सी एल में हो जाएगा। तो सिमिलरली ये जब मैं इससे रिएक्शन करा रहा हूँ तो ये रिएक्शन दे रहा है और इसमें वापस कन्वर्ट हो रहा है, तो इसका मतलब ये तो रिएक्शन नहीं देगा, तो इसमें या मतलब Z जो क्या होगा यही होना चाहिए। तो Z क्या है, जब ये वापस इसमें रिएक्शन दे रहा है तो ये सी एल में कन्वर्ट हो रहा है, या आई है तो ये आई में कन्वर्ट हो रहा है, समझ में आ रहा है, क्योंकि ये ओ एच होता है आई टू से रिएक्शन होगा आई, तो मेरा जो वाई है ये है C H three C H two and I. अब आई इन्होंने कहा था कि एक ही टाइप का कंपाउंड है हाइड्रोलिसिस होने के बाद एच आई के साथ, राइट गाइज। सो मेरा यहाँ पर जो मेरा ये कंपाउंड बन गया एक्स, वो क्या बन गया आपका, सॉरी वाई, इकलौता कंपाउंड है C H three C H two I, और ये हुआ था एच आई के साथ रिएक्शन करने के बाद। अच्छा मैं यहाँ थोड़ा क्लीन कर दूँ ताकि आपको आसानी लगे समझ में। Now guys इसमें इन्होंने कहा था कि जब एच आई के साथ रिएक्शन करी तो ये इकलौता एक C H three C H two I बना, राइट। सो अब मुझे वापस ले जाना है। Now guys जो मेरी एच आई के साथ रिएक्शन हो रही है, दो मेन जिसमें ऑक्सीजन भी हो, दो मेन कंपाउंड हो सकते हैं। देखिए double bond C double bond वो वाला तो है ही नहीं। देखिए इधर सी सी जो आई है या तो ओ एच या सी सी ओ सी सी इस टाइप का टाइप का कंपाउंड हो सकता है, मल्टीपल हो सकते हैं। लेकिन क्योंकि इसमें अब हाइड्रोलिसिस जब मैं एच आई के साथ रिएक्शन करूंगा, राइट, और यहाँ आई जुड़ जाएगा, करके देखिएगा, लेकिन राइट, लेकिन इस ओ एच में एसिडिक एच था तो यानी ये तो है नहीं। अब ईथर हो सकता है, लेकिन ईथर में भी क्योंकि जब मैं इसका डबल ये ओ एच तोड़ूंगा तो एक ही प्रोडक्ट बना होगा। आप करके देखिएगा गाइस, तो यानी ये ओ एच के अराउंड सिमेट्रिक है, और सिमेट्रिक है तो यानी मेरा ये, ये फाइनल प्रोडक्ट हो जाएगा। गाइस इस टाइप के लंबे क्वेश्चन है, आजकल नहीं पूछे जाते, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि बेसिकली प्रोसेस क्या था इसको लाने का। तो ये ईथर इस तरह से हो गया, राइट, समझ रहे होंगे गाइस आप कि जब मैं इसका देखिए एच आई के साथ रिएक्शन करूंगा, H C C O H, right, अब ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, सी सी एच, ये सी सी आई बन गया। सिमिलरली जब ये वाला भी अगेन एच आई से रिएक्शन करेगा और सी सी आई बना देगा। सो I hope guys आपको समझ में आया होगा, राइट। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, write the structures of products, ये बताने। देखिए मैं इसे थोड़ा सिंपल तरीके से बना दूं तो ये C H three C H three O C H three right अब इसमें एच आई एक्सिस से रिएक्शन हो रही है। अब देखिए, मैं वन बाई वन कराता हूँ। पहले एच ओ I N से रिएक्शन कराऊंगा, राइट। तो ये ओ, ये अटैक करेगा, इस पे ओ एच बन जाएगा। तो C H, C H three, C H three, O H, C H three. अब ये बॉन्ड भी ब्रेक हो सकता है, ये भी बॉन्ड ब्रेक हो सकता है, तो दो कंडीशन बन जाएगी। पहले केस में जब ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ये वाला, राइट, तो C H, C H three, C H three, O H इधर आ जाएगा और ये सी एच थ्री पॉजिटिव बन जाएगा। और जब दूसरे केस में ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा तो यहाँ पे क्या होगा, C H three, C H, C H three positive charge और यहाँ पे C H three O H बन गया, राइट। अगले स्टेप में जो ये वाला प्रोसेस है, इधर तो आई जुड़ जाएगा, आई नेगेटिव अटैक कर देगा इसका, राइट, इधर आई नेगेटिव अटैक कर देगा, राइट। ये एक तो ये प्रोडक्ट हो गए। अगेन जो ये वाले प्रोडक्ट हैं ये भी एच I N से रिएक्शन करेंगे, ओ एच टू निकल जाएगा पॉजिटिव चार्ज। सिमिलरली ये पॉजिटिव चार्ज आई अटैक करेगा तो ये क्या बन जाएगा, C H, C H three, C H three I, and again ये क्या हो जाएगा, सी एच थ्री आई। तो अगर आप गौर से देखें गाइस, ये वाला प्रोडक्ट और ये सेम है, एंड ये वाला और ये वाला दोनों सेम है। तो जो मेन आपके जो प्रोडक्ट बने फाइनल मेजर एक्सिस इसलिए दिया था क्योंकि सबका प्रोडक्ट बनाना है। सो इसमें दो, दो प्रोडक्ट बने हैं, एक तो ये आपका C H, C H three, C H three I and दूसरा methyl iodide C H three I. I hope guys आपको समझ में आया होगा। So that's all from my side guys, thank you for watching. और अगर कोई गाइज क्वेश्चन में दिक्कत हुई है मुझे बता दें, कोई इश्यू नहीं है। So thank you for watching guys, like share subscribe, bye.